हेलो प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं आलोक चौबे, आपका फिजिक्स मेंटर। बच्चों स्वागत करता हूं मैं आपका आपके अपने प्यारे से physics wallah foundation चैनल पर। तो बच्चों आ गया हूं मैं आप सभी के पास एक नया लेक्चर लेकर और बहुत ही इंटरेस्टिंग लेक्चर। क्या करने वाले हैं बच्चों, आज हम एक सिंगल शॉट में, एक सिंगल शॉट में साइंस का जो चैप्टर है force and pressure, वो पूरा एक सिंगल शॉट में हम कवर करने वाले हैं। तो क्या आप सभी लोग तैयार हैं? बच्चों आप सभी को मैं एक श्योरिटी देता हूं कि इस लेक्चर के एंड में, इस लेक्चर के एंड में आप सारे कॉन्सेप्ट से रिलेटेड किसी भी टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। तो बस बने रहिए मेरे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का लेक्चर। उससे पहले हम देखते हैं हम क्या-क्या चीजें डिस्कस करने वाले हैं आज के अपने लेक्चर में, ठीक है। तो देखिए बच्चों, ये रहा, ये चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे फोर्स क्या होता है, फिर हम देखेंगे forces due to interaction, forces are due to interaction. फिर हम बात करेंगे एक्सप्लोरिंग फोर्सेस की, इफेक्ट ऑफ फोर्सेस की, उसके बाद हम देखेंगे Types of forces, फिर हम Pressure देखेंगे, और उसके बाद, और उसके बाद क्या होने वाला है उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। Pressure के बाद हम क्या पढ़ेंगे उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा लेक्चर के एंड तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। उससे पहले आपको मैं एक एग्जांपल से समझाता हूं, उससे पहले आपको मैं एग्जांपल से समझाता हूं। देखिए बच्चों, यहां पर, यहां पर आपको देखने को मिल रहा है कुछ चीजें। क्या चीजें देखने को मिल रही हैं ये देखिए, ये क्या कर रहा है, ये इंसान कर क्या रहा है, कर क्या रहा है? आपने भी क्या होगा, क्या होगा, क्या कर रहा है, एक बैग को पकड़ा है उसने, एक बैग को पकड़ा है और वो उस बैग को अपनी ओर खींच रहा है। तो क्या सिर्फ वो इंसान मूव कर रहा है, अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है? नहीं, इंसान के साथ साथ जिसने उस बैग को पकड़ा है वो बैग भी उसके साथ मूव कर रहा है, कर रहा है ना। यहां पर क्या किया जा रहा है, यहां पर दीवार को धक्का दे रहा है इंसान। ये मैडम क्या कर रही हैं, बैग को अपनी साइड खींच रही हैं, बैग को अपनी साइड क्या कर रही हैं, खींच रही हैं। ये क्या कर रहा है, वापस इस बॉक्स को धक्का दे रहा है। यहां पर भी बहुत सी जगह आपको ये देखने को मिल जाएगा, यहां पर अलग-अलग लोग हैं जो कि अलग-अलग काम कर रहे हैं। कोई किसी चीज को खींच रहा है, कोई किसी चीज को धक्का दे रहा है। अब ये चीजें कर क्यों रहे हैं, कारण क्या है, रीजन क्या है, क्यों खींच रहे हैं, क्यों धक्का दे रहे हैं, और ये करने से उन ऑब्जेक्ट्स पर, उन ऑब्जेक्ट्स पर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, उन ऑब्जेक्ट्स पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। चलिए देखते हैं। अब मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं। क्या एग्जांपल, तो देखिए ये रहा एग्जांपल। यहां पर आपको एक बॉक्स देखने को मिल रहा है, ये दिख रहा है आपको बॉक्स। बच्चों मुझे क्या करना है, ये जो बॉक्स है इस बॉक्स को यहां से लेके यहां पर इस पोजीशन तक पहुंचाना है। कैसे कर सकता हूं मैं, कैसे कर सकता हूं इस बॉक्स को यहां से यहां तक डिस्प्लेस? तो अगर मैं आपसे बोलूं कि मैं इस बॉक्स को यहां पर अगर धक्का दूं, धक्का देके इस बॉक्स को यहां तक ला सकता हूं, ला सकता हूं क्या? बिल्कुल ला सकते हो सर।
करके बताता हूं मैं आपको कैसे ला सकता हूं मैं उसको। तो देखिए इस बॉक्स पे मैं धक्का दे रहा हूं, ठीक है। अब ये क्या हो रहा है, जैसे जैसे इस बॉक्स को मैं धक्का दे रहा हूं इसकी पोजीशन चेंज हो रही है। और मैंने क्या किया, इस बॉक्स को धक्का देके यहां से यहां तक डिस्प्लेस कर दिया। आप भी कर सकते हैं, कर सकते हैं ना। अब एक और एग्जांपल से समझाता हूं मैं आपको। क्या एग्जांपल, ये रहा है बॉक्स को, वापस वही बॉक्स है, मुझे अब इस बॉक्स को फिर से इस पोजीशन पर लेके आना है। कैसे कर सकता हूं मैं, पहले तो मैंने धक्का दे दिया उसको पीछे से, धक्का देके और उसको लेके आ गया। अब क्या कर सकता हूं मैं, इसको मैं खींच के भी तो ला सकता हूं, ला सकता हूं ना। करके बताऊं, देखिए कैसे करके बताऊंगा। ये देखिए मैंने इस रस्सी को पकड़ा पकड़ा, अब देखिए मैं इसको खींच रहा हूं। देखिए बच्चों इस रस्सी को मैं खींच रहा हूं, ये रहा बॉक्स। अब ये देखिए जैसे जैसे मैं इस रस्सी को खींच रहा हूं वो क्या हो रहा है, बॉक्स की पोजीशन चेंज हो रही है। और मैंने फाइनली बहुत ही ताकत लगा के, बहुत सारी एनर्जी लगा के इस बॉक्स को यहां से यहां डिस्प्लेस कर दिया। अब मैं थक गया हूं, है ना, क्योंकि बॉक्स को मैंने डिस्प्लेस किया है तो मैं थक गया हूं। एनर्जी के लिए मैं थोड़ा सा ग्लूकोज पी लेता हूं, थोड़ा सा ग्लूकोज पी लेता हूं बच्चों। हाँ, तो मैंने ग्लूकोज पी लिया है, मेरे अंदर फिर से एनर्जी आ गई है। आप लोगों के अंदर एनर्जी बची है कि नहीं बची है ना? तो चलिए आगे भी बढ़ते हैं। इस बॉक्स को मैंने क्या किया, चेंज कर दिया। अब क्या किया मैंने, एक्चुअली क्या किया, मैंने धक्का दिया फिर खींचा, ये सब है क्या सर, ये क्या है, वो कौन सी चीज है जो कि इस बॉक्स के स्टेट को चेंज कर रही है। स्टेट मतलब उसकी जो पोजीशन थी उसको चेंज कर रही है वो, है ना, उसको चेंज कर रही है। अब देखिए अब क्या करना है, ये वापस आ गया है, कोई बात नहीं, अब कोई बात नहीं। देखिए अब हम बात करते हैं वो कौन सी क्वांटिटी थी, वो कौन सी क्वांटिटी थी जो कि रिस्पॉन्सिबल थी उस बॉक्स को यहां से यहां तक डिस्प्लेस करने के लिए। तो उस क्वांटिटी को बोलते हैं बच्चों हम फोर्स। उस क्वांटिटी को हम बोलते हैं फोर्स। फोर्स क्या करता है, फोर्स क्या करता है बच्चों, तो फोर्स एक ऐसी क्वांटिटी है जब उस फोर्स को हम किसी ऑब्जेक्ट पर अप्लाई करते हैं तो वो फोर्स उस ऑब्जेक्ट के स्टेट, शेप और साइज में चेंजेस करता है। उस ऑब्जेक्ट के स्टेट, शेप और साइज में चेंजेस करता है। अब आपको मैं एक एग्जांपल से समझाता हूं। आप लोग फुटबॉल खेलते होंगे, आप लोगों में से बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो फुटबॉल खेलते होंगे, जो क्रिकेट खेलते होंगे, जो हॉकी खेलते होंगे। तो बच्चों उसमें क्या करते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं फुटबॉल की। फुटबॉल खेलते हैं, हमारे पास एक फुटबॉल है, हमें उस फुटबॉल को मूव कराना है, यानी हमें उस फुटबॉल को क्या करना है, गोल के अंदर किक मारना है। तो क्या करते हैं हम, फुटबॉल को हम अपने पैरों से बहुत तेज किक मारते हैं, मारते हैं ऐसे ही।
फुटबॉल क्या होती है, पहले रेस्ट पे थी, अब वो मूव करने लगी। दूसरा एग्जांपल लेते हैं हम क्रिकेट का। कोई आप में से क्रिकेटर होगा जिसने बहुत ही अच्छा शॉट मारा, पर अपोजिट टीम का एक जो फील्डर है उसने क्या किया, आपका जो शॉट था उसको कैच कर लिया, उसको कैच कर लिया। तीसरा एग्जाम्पल जो हॉकी है, हॉकी खेल रहा है कोई बंदा, वो क्या करता है, अपनी हॉकी स्टिक से बॉल की डायरेक्शन को मूव करता है, बॉल की डायरेक्शन को मूव करता है। इन तीनों केसेस में हम कर क्या रहे हैं, पहले केस में हमने क्या किया, एक जो ऑब्जेक्ट जो हमारी फुटबॉल रेस्ट में थी हम उसको मोशन में लेके आए। दूसरे केस में हमने क्या किया, क्रिकेट बैट से जो हमने बॉल को हिट किया था हमने कैच लेके उस बॉल को स्टॉप कर दिया, यानी वो मोशन में थी, हमने उसको रोक दिया। थर्ड केस में जब हम हॉकी खेल रहे थे तो हमने क्या किया, हमने बॉल जो मोशन में थी उस बॉल की डायरेक्शन को चेंज किया। किससे, अपनी हॉकी स्टिक से हमने उसकी डायरेक्शन को चेंज कर दिया, चेंज कर दिया। अब वो क्या चीजें थी, वो कौन सी क्वांटिटी थी जो कि रिस्पॉन्सिबल थी ये तीनों काम करने के लिए? तो बच्चों वो जो क्वांटिटी है उसी क्वांटिटी को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, उसी क्वांटिटी को हम बोलते हैं Force. Force यानी Force जनरली एक बच्चों क्वांटिटी है जो हम, जिसको हम किसी ऑब्जेक्ट पर अप्लाई करते हैं तो उसको अप्लाई करने से बॉडी में कुछ चेंजेस आते हैं। क्या चेंजेस हो सकते हैं? या तो उस बॉडी के स्टेट चेंज हो सकती है, या फिर शेप चेंज हो सकता है, या फिर साइज चेंज हो सकता है। तो वो क्वांटिटी जिसके एप्लीकेशन से बॉडी में कुछ चेंजेस हो उसे हम बोलते हैं Force, उसे हम बोलते हैं Force. अब Force होता क्या है, इसको अगर हम डिफाइन करें तो a force is a push और पुल और बोथ। पुश और पुल ये क्या है सर? अभी जस्ट एग्जांपल में देखा था हमने, एक मैम थी जो कि बैग को अपनी साइड खींच रही थी और एक इंसान था जो कि एक वॉल को पुश कर रहा था, एक बॉक्स को पुश कर रहा था। पुश करने का मतलब वो अपनी बॉडी से उसको दूर भेज रहा था, धक्का दे रहा था। तो वो क्या है, वही चीज है पुश एंड पुल। अभी हम देखेंगे पुश एंड पुल को डिटेल में क्या होते हैं। बात करते हैं हम Force की बच्चों, तो जो पुश और पुल होता है उसी को Force कहा जाता है। और ये Force अप्लाई करने से बॉडी जो होती है उसके स्टेट, शेप और साइज में चेंजेस होते हैं, होते हैं बच्चों। क्या हम Force को देख सकते हैं सर? नहीं, बिल्कुल नहीं, हम Force को देख नहीं सकते हैं, पर हम उसे फील कर सकते हैं, पर हम उसे फील कर सकते हैं। जैसे आपने फुटबॉल पर एक किक मारी तो उस पर जो Force अप्लाई की हुआ उसको आप नहीं देख सकते हैं, पर उस Force के एप्लीकेशन से जो इफेक्ट हुआ यानी जो मोशन हुआ आप उसे देख सकते हैं। आप ये नहीं देख सकते कि आपने कितना Force अप्लाई किया, पर आप ये देख सकते हैं कि ये फुटबॉल जो है Force के एप्लीकेशन से कितनी तेजी से मूव कर रही है। देख सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल देख सकते हैं। तो यहीं पर, यहाँ पर वही चीजें लिखी है, a force cannot be seen but can feel and observe the effect of force। यानी हम सीन नहीं कर सकते हैं पर उसके इफेक्ट को हम क्या कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं।
अब हम बात करते हैं जो Force है वो बोला गया है कि पुश और पुल दोनों हो सकता है, पुश और पुल दोनों हो सकता है, ठीक है। पुश क्या होता है बच्चों? सिंपल सा आपने भी देखा होगा, बहुत से आपके जो बड़े भैया होंगे और भी जो दोस्त होंगे, कुछ लोग जिम जाते होंगे या फिर कुछ लोग घर पर भी क्या करते होंगे, बोलते हैं जनरली कि आज मैंने 150 पुशअप की, आज मैंने 100 पुशअप की। इसका मतलब क्या है? पुशअप। पुशअप कैसे करते हैं आपने भी देखा होगा, क्या करते हैं हम, ऐसे पुशअप लेट जाते हैं और फिर ऐसे पुशअप लगाते हैं। यानी हम क्या कर रहे हैं, जिस सरफेस पर हम लेटे हैं उस सरफेस को हम अपनी बॉडी से दूर धकेल रहे हैं, हम उस ऑब्जेक्ट को अपनी बॉडी से दूर पुश कर रहे हैं, है ना बच्चों। पुशअप का मतलब, पुशअप का मतलब क्या होता है, ऐसे लेट के और अपनी बॉडी को सरफेस से ऊपर लेके आना फिर नीचे, है ना, यही करते हैं। अब बात करते हैं पुश क्या होता है। पुश क्या होता है जनरली, तो बच्चों एक सिंपल से एक एग्जांपल से आप समझिए और आप कभी भी नहीं भूलेंगे, बस इस चीज को ध्यान में रखिए। जब कभी भी, जब कभी भी हम ऑब्जेक्ट को अपनी बॉडी से दूर लेके जाते हैं, जब कभी भी हम अपने, अ, किसी ऑब्जेक्ट को अपनी बॉडी से दूर लेके जाते हैं तो उस पर जो Force अप्लाई होता है उसे हम पुश बोलते हैं। कैसे? एग्जाम्पल से समझते हैं। एक बॉक्स रखा है, अभी आप जिस रूम में बैठे हैं वहां पर एक बॉक्स रखा है, आपको उस बॉक्स की पोजीशन चेंज करनी है, चेंज करनी है। आप जाइए बॉक्स को पकड़िए और उस बॉक्स पर ऐसे धक्का दीजिए, यानी आप क्या कर रहे हैं, बॉक्स को अपनी बॉडी से दूर लेके जा रहे हैं। तो जब बॉक्स या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट आपकी बॉडी से दूर जाए तो जो आप Force अप्लाई करेंगे वो कौन सा होगा, वो होगा पुश। दूसरा तरीका, आपको बॉक्स को जिस डायरेक्शन में मूव कराना है, जिस डायरेक्शन में मूव कराना है, आप उस डायरेक्शन से बॉक्स को पकड़िए और उसको खींचिए अपनी साइड, उसको आप अपनी साइड खींचिए, ठीक है। अब ये क्या हो रहा है बच्चों इस कंडीशन में, इस कंडीशन में जो ऑब्जेक्ट है, जो ऑब्जेक्ट है वो मेरी बॉडी के पास आ रहा है। तो जब कभी भी किसी ऑब्जेक्ट पर Force अप्लाई करने पर वो ऑब्जेक्ट आपकी बॉडी के पास आए तो उस Force को हम बोलते हैं पुल, उस Force को हम बोलते हैं पुल। बहुत ही सिंपल तरीका था, समझ में आ गया आपको कैसे? एक बार फिर से बताता हूं। जब ऑब्जेक्ट हमारी बॉडी से दूर जाए तो वो पुश है, जब ऑब्जेक्ट हमारी बॉडी के पास आए तो वो क्या है, पुल है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? अब सर हमने पुश समझ लिया, पुल समझ लिया, अब क्या हमें पुश और पुल दोनों एक साथ देखने को मिल सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल देखने को मिल सकते हैं। कैसे, कहां पर पुश और पुल एक साथ लगेंगे? बिल्कुल लगेंगे। आइए हम बात करते हैं पुश एंड पुल की, यानी पुश भी होगा, पुल भी होगा और दोनों का कॉम्बिनेशन भी होगा। कहां पर ऐसा होता है? तो आप में से कोई ऐसा है जो गिटार बजाता है तो उसको पता होगा कि जब हम गिटार को प्ले करते हैं, जब हम गिटार को प्ले करते हैं तो क्या करते हैं हम, क्या करते हैं हम, बताऊं क्या आपको, दिखाऊं? तो ये देखिए बच्चों, गिटार को हम जब प्ले करते हैं तो उसमें क्या किया जाता है, क्या करते हैं बच्चों हम, हमने गिटार को पकड़ा और क्या करते हैं, अपने हाथों को जो स्ट्रिंग्स होती हैं उस पर एक बार नीचे, एक बार ऊपर, एक बार नीचे, एक बार ऊपर, ऐसा ही करते हैं। गिटार ऐसे ही बजाते हैं, ऐसे खड़े होके बजाते हैं बच्चों। क्या कर रहे हैं हम, अपने हाथ को एक बार नीचे लेके जा रहे हैं, एक बार ऊपर लेके आ रहे हैं। जब हम एक बार अपने हाथ को नीचे लेके जा रहे हैं, यानी स्ट्रिंग को क्या कर रहे हैं हम, अपनी बॉडी से दूर कर रहे हैं। फिर जब हम अपने हाथ को ऊपर लेके आ रहे हैं तो उस टाइम पर स्ट्रिंग हमारी बॉडी के पास आ रही है। ये देखिए, ध्यान से देखिएगा, ये जो स्ट्रिंग है बच्चों, ये बॉडी से दूर गई, ये पास आई, ये दूर, ये पास। ये क्या हो गया, push and pull, push and pull, दोनों का कॉम्बिनेशन हुआ। तो जो गिटार बजता है बच्चों, वो पुश एंड पुल के कॉम्बिनेशन से ही बजता है, यानी वहां पर एक ही टाइम पर दोनों फोर्सेस लगते हैं। सर क्या इसके अलावा, इसके अलावा और भी एग्जाम्पल हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं? तो देखिए ये रहा, देखा है किसी ने ये? क्या बोलते हैं बच्चों इसको? इसको बोलते हैं सीशॉ और हिंदी में बोलते हैं आरी। क्या किया जा रहा है यहां पर? यहां पर एक लकड़ी है, उसको हम काट रहे हैं, एक लकड़ी है उसको हम काट रहे हैं। कैसे काट रहे हैं? तो ये देखिए, ये जो आरी है एक बार आगे जा रही है यानी हमारी बॉडी से दूर, एक बार हमारी बॉडी से पास आई, एक बार दूर पास। तो जब ये आरी बॉडी से दूर जा रही है तो हम कौन सा फोर्स अप्लाई कर रहे हैं? पुश। और जब ये आरी हमारी बॉडी के पास आ रही है तो कौन सा फोर्स लग रहा है बच्चों? पुल, यानी पुश एंड पुल, दोनों का कॉम्बिनेशन है। और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से ये जो लकड़ी है, ये जो वुडन ब्लॉक है, ये दो पीसेस में कट गया। ये भी एक एग्जाम्पल हुआ किसका? Combination of push and pull. इसके अलावा भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। ये देखिए तीसरा एग्जाम्पल ये रहा। यहां पर क्या किया जा रहा है, आप में से बहुत से लोग होंगे जिन्होंने क्या किया होगा, बोटिंग की होगी। बोटिंग की है बच्चों, तो ये कर क्या रहा है इंसान, देख सकते हैं आप इसको। इसने दो लकड़ियां पकड़ी हैं, ये लकड़ियां हैं, ये क्या कर रही हैं, ये क्या कर रही हैं, हिंदी में इनको चप्पू बोला जाता है। और ये क्या कर रहा है बच्चों, ये नाव में बैठ के इसको पकड़ा है और एक बार अपनी बॉडी से दूर लेके जाता है, फिर पास लेके आता है, फिर दूर लेके जाता है, फिर पास लेके आता है। ऐसा करने से वो जो वाटर है, पानी, उसको पीछे की ओर धकेल रहा है, जिसकी वजह से उसकी नाव आगे जा रही है, जा रही है। अब आप इसके मूवमेंट को देखिए, ये जो स्टिक इसने पकड़ रखी है उसके मूवमेंट को देखिए, एक बार बॉडी से दूर, एक बार पास, एक बार बॉडी से दूर, एक बार पास। तो जब बॉडी से दूर हो रहा है तो उस कंडीशन में पुश, जब बॉडी के पास आ रहा है तो उस कंडीशन में पुल, पुश एंड पुल, तो दोनों का कॉम्बिनेशन हो रहा है। यहां पर भी पुश एंड पुल दोनों के कॉम्बिनेशन से ये जो बोट है वो आगे मूव कर रही है। तो देखा सम आपने बच्चों, पुश एंड पुल यानी फोर्स, ये फोर्स लग रहा है और फोर्स की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, बोट चला सकते हैं, लकड़ी को काट सकते हैं, गिटार बजा सकते हैं। एग्जाम्पल देख लिया आपने। तो ये है फोर्स का इफेक्ट। जब किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगता है तो उसमें क्या-क्या चीजें हो सकती हैं, ये हमने देख लिया।
अब बात कर ली हमने, अब हमने बात कर ली कि सर फोर्स ऐसा है ऐसा है, उससे ये चीजें हो रही हैं, ठीक है। अब सर फोर्स के बारे में बात तो कर ली हमने, पर फोर्स किन कंडीशन में लगेगा, क्या रिक्वायर्ड कंडीशन होगी फोर्स के लिए, क्या रिक्वायर्ड कंडीशन होगी? तो बच्चों forces are due to interaction, यानी जब दो ऑब्जेक्ट, दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे से इंटरेक्शन करेंगे फोर्स तभी अप्लाई होगा। एक सिंगल ऑब्जेक्ट कभी भी फोर्स अप्लाई नहीं कर सकता है। कैसे देखना है तो देखिए, ये रहा, क्या है यहाँ पर, एक कार है और एक इंसान है। यहाँ पर एक व्यक्ति खड़ा हुआ है। तो क्या इस व्यक्ति के प्रेजेंस से इस कार पर कोई भी इफेक्ट पड़ेगा? देखिए बच्चों ध्यान से, ये सिर्फ खड़ा है, ये कुछ भी नहीं कर रहा है और उसके आगे एक कार खड़ी है। तो क्या इस इंसान के यहाँ पर खड़े होने से जो कार है उसमें कोई भी इफेक्ट हो रहा है? बिल्कुल नहीं हो रहा है, क्योंकि ये आराम से मस्ती में खड़ा है और ये कार अपनी जगह पर है, कोई भी इंटरेक्शन नहीं हो रहा है। पर क्या इस कंडीशन में कुछ नहीं होगा? बिल्कुल बहुत कुछ होगा, बहुत कुछ होगा। क्या हो रहा है ये देखिए, अब ये जो इंसान है इसने क्या किया, कार को पकड़ लिया, कार को टच कर लिया और कार पर क्या कर रहा है, धक्का लगा रहा है इसको। तो धक्का लगा रहा है तो क्या होगा, धक्का लगा रहा है तो ये जो कार है ये मूव करेगी। हो सकता है मूव करे, हो सकता है नहीं भी करे, वो डिपेंड करेगा कि वो कितना फोर्स अप्लाई कर रहा है। पर आपने देखा अगर मूव नहीं करेगी तो फिर भी कुछ ना कुछ चेंजेस आएंगे, कुछ ना कुछ चेंजेस आएंगे। क्या आएंगे, ये जो कार है इसकी बॉडी पर जब फोर्स लग रहा है तो हो सकता है उसका शेप में हल्का सा डिफॉर्मेशन हो जाए, या फिर वो कार मूव भी कर सकती है, कर सकती है। पर वो फोर्स जब कब अप्लाई हो रहा है, जब इन दोनों बॉडीज के बीच में इंटरेक्शन हो रहा है। यहां पर कोई इंटरेक्शन नहीं हो रहा था, पर यहां पर हो रहा है, तो यहां पर फोर्स का इफेक्ट हमको देखने को मिलेगा, पर यहां पर नहीं मिल सकता है। इसका मतलब क्या हुआ, क्या समझे बच्चों आप लोग? इसका मतलब ये हुआ कि अगर फोर्स को अप्लाई होना है तो दो बॉडीज, दो बॉडीज का होना जरूरी है। अगर दो बॉडीज नहीं है तो फोर्स का इंटरेक्शन होगा ही नहीं और फोर्स अप्लाई नहीं होगा। आया समझ में? यानी फोर्स किस कंडीशन में अप्लाई होता है? फोर्स अप्लाई होता है an interaction of an object with another result in force between the two object. यानी जब एक ऑब्जेक्ट का दूसरे ऑब्जेक्ट से इंटरेक्शन होगा तभी फोर्स अप्लाई होगा। यहां पर भी वही बात लिखी है, एटलीस्ट टू फोर्स, यानी एटलीस्ट यानी मिनिमम दो फोर्स तो, मिनिमम दो ऑब्जेक्ट, मिनिमम दो ऑब्जेक्ट तो हमको चाहिए ही, तभी फोर्स क्या हो सकता है, कम इनटू प्ले। अगर दो ऑब्जेक्ट नहीं होंगे तो जो फोर्स है वो नहीं लगेगा। तो ये ध्यान रखिएगा आप, क्या रखना है ध्यान कि फोर्स क्या होता है पढ़ लिया हमने, कब लगेगा, जब दो बॉडीज के बीच में इंटरेक्शन होगा, और वो मस्ट है, अगर ऐसा नहीं है तो फोर्स नहीं लगने वाला है। ओके, चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं, हमने देख लिया इंटरेक्शन। अब बात करते हैं हम एक्सप्लोरिंग फोर्सेस की। एक्सप्लोरिंग फोर्सेस की। अब किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स लग रहा है, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में लग रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, मैग्नीट्यूड कितना है, ये कितना है, वो कितना है, वो जब चीजें हैं तो उस कंडीशन में उस ऑब्जेक्ट पर क्या होने वाला है, देखते हैं हम एक एक करके। इस कंडीशन में देखिए बच्चों, इस कंडीशन में क्या है, एक बॉक्स है, इस बॉक्स को दो इंसान एक ही डायरेक्शन में देख सकता है, आप देख सकते हैं आप एक ही डायरेक्शन में क्या कर रहे हैं, इसको धक्का दे रहे हैं, दे रहे हैं धक्का। तो क्या होगा, क्या होगा, आप एग्जाम्पल से करके देख सकते हैं कैसे करना है। एक बॉक्स लीजिए, आपके आसपास एक कोई बॉक्स रखा हो, थोड़ा बड़ा सा हैवी सा, आप क्या कर रहे हैं, उस पर Force लगा रहे हैं, उस पर Force लगा रहे हैं, पर आप इतना सफिशिएंट Force नहीं लगा पा रहे हैं कि वो बॉक्स मूव कर रहा है। फिर आपने क्या किया, अपने दोस्त को बुलाया, अब आप और आपका दोस्त दोनों मिलकर Force लगा रहे हैं और वो ऑब्जेक्ट मूव कर गया। क्या हुआ इस कंडीशन में कि आपने जो Force लगाया और आपके दोस्त ने जो Force लगाया, तो ये हो गया आप, यानी आपका Force ए से रिप्रेजेंट कर रहा हूं मैं और आपके जो दोस्त का Force है वो डी से। जब आप दोनों एक ऑब्जेक्ट पर एक ही डायरेक्शन में Force लगा रहे हैं तो जो नेट Force होगा वो क्या हो जाएगा, sum of both the forces, यानी अब इस बॉक्स पर ज्यादा Force लगने लगा है जिसकी वजह से वो मूव कर जाएगा। यानी जब दो या दो से ज्यादा Forces एक ही डायरेक्शन में लगते हैं तो हम उन Forces को ऐड कर देते हैं और ऐड करने से हमको क्या मिल जाता है बच्चों, नेट Force, यानी इस बॉक्स पर टोटल कितना Force लग रहा है अगर वो हमें फाइंड करना है तो क्या करेंगे, अगर Forces सेम डायरेक्शन में लग रहे हैं तो उन सारे Forces को हम आपस में ऐड कर देंगे। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या हो सकता है, ये देखिए इस कंडीशन में, इस कंडीशन में क्या हो रहा है, ये जो बॉक्स है इस पर एक राइट साइड से Force लगा रहा है, एक लेफ्ट साइड से Force लगा रहा है और दोनों इक्वल Force लगा रहे हैं। तो इस कंडीशन में क्या होगा, जितना Force ये इस बॉक्स पर लगा रहा है उतना ही ये भी लगा रहा है। अब दोनों कंडीशन में Forces क्या हैं, इक्वल हैं, दोनों कंडीशन में Forces इक्वल हैं, तो क्या होगा, इस पर लगने वाला जो नेट Force होगा, नेट Force होगा वो कितना हो जाएगा बच्चों, वो हो जाएगा जीरो, वो हो जाएगा जीरो। और जब किसी ऑब्जेक्ट पर, जब किसी ऑब्जेक्ट पर लगने वाला नेट Force जीरो हो गया तो वो ऑब्जेक्ट मूव नहीं करेगा। सर ये नेट नेट Force आप बोल रहे हो, ये क्या होता है? तो बच्चों नेट Force का मतलब है जब किसी ऑब्जेक्ट पर दो या दो से ज्यादा Forces लग रहे हैं तो उन सारे Forces को ऐड करके या सब्ट्रैक्ट करके जो रिजल्टेंट होगा यानी जो फाइनल होगा उसे हम नेट बोलते हैं। जैसे यहां पर एक Force पहले ए लग रहा था, फिर डी लग रहा था, दोनों को हमने ऐड कर दिया तो जो रिजल्टेंट है वो ए प्लस डी हो जाएगा, उसी को हम नेट Force बोलते हैं। यहां पर जीरो क्यों हुआ?
क्योंकि ये जितना फोर्स इस डायरेक्शन से लगा रहा है, ये उतना फोर्स इस डायरेक्शन से लगा रहा है, दोनों फोर्स क्या हो गए, आपस में बैलेंस्ड हो गए, नेट फोर्स। तो ये जो ऑब्जेक्ट है ये मूव नहीं करेगा। ठीक है बच्चों, तीसरी कंडीशन क्या हो सकती है? तीसरी कंडीशन, तो ये गेम है टग ऑफ वॉर, बहुत से लोगों ने खेला होगा, देखा होगा आपने क्या होता है। क्या करते हैं, एक टीम, ये टीम है ए टीम, ये टीम है बी टीम। क्या कर रही है बच्चों, ए टीम अपनी ओर रस्सी को खींच रही है और बी टीम अपनी ओर खींच रही है। अब कौन खींच पाएगा उस रस्सी को, तो जो ज्यादा फोर्स लगाएगा। हम इस फिगर से देख सकते हैं, इनको देखिए, ये लोग क्या कर रहे हैं, रस्सी को अपनी ओर, बी टीम जो है रस्सी को अपनी ओर ज्यादा खींच रही है as compare to A team. यानी बच्चों ए टीम रस्सी को इस साइड खींचना चाहती है और बी टीम इस साइड खींचना चाहती है, पर बी टीम क्या कर रही है, ज्यादा फोर्स लगा रही है, ज्यादा फोर्स लगा रही है, तो ये जो रस्सी है वो कहाँ जाएगी, बी की साइड। यानी जब एक ही ऑब्जेक्ट पर, एक ही ऑब्जेक्ट पर अपोजिट डायरेक्शन में फोर्सेस लग रहे हैं, जब एक ही ऑब्जेक्ट पर अपोजिट डायरेक्शन में फोर्सेस लग रहे हैं, बट, बट उन फोर्सेस का जो मैग्नीट्यूड है वो अनइक्वल है, उन फोर्सेस का मैग्नीट्यूड अनइक्वल है, तो क्या होगा, जो बॉक्स होगा वो उस डायरेक्शन में मूव करेगा जिस डायरेक्शन में ज्यादा फोर्स लग रहा होगा। जैसे यहां पर एक बॉक्स है, इस पर एक फोर्स ए लग रहा है, एक फोर्स बी लग रहा है, दोनों क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में है, पर जो बी फोर्स है वो ग्रेटर देन ए है, यानी बी वाला जो फोर्स है वो ग्रेटर देन ए है, तो जो ऑब्जेक्ट होगा वो इस डायरेक्शन में मोशन करने लगेगा, यानी जिस डायरेक्शन में ज्यादा फोर्स लगेगा ऑब्जेक्ट का मोशन उस डायरेक्शन में होने लगेगा। तो ये था बच्चों एक्सप्लोरिंग ऑफ फोर्सेस। इसका मतलब जब एक ही फोर्सेस पर दो या दो, एक ही ऑब्जेक्ट पर दो या दो से ज्यादा फोर्सेस लग रहे हैं अलग-अलग डायरेक्शन में, तो हम उनका नेट फोर्स कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो वो ये तीन तरीके थे। जब सेम डायरेक्शन में लगे ऐड करना है, अपोजिट डायरेक्शन में लगे सब्ट्रैक्ट करना है, और अगर अपोजिट डायरेक्शन में इक्वल मैग्नीट्यूड के फोर्स लग रहे हैं तो नेट फोर्स हो जाएगा जीरो, ऑब्जेक्ट का मूवमेंट नहीं होगा। आया समझ में? बहुत जल्दी जल्दी बोल दिया सर आपने, क्यों बोला? क्योंकि यही जो चीज मैंने बोली वो यहां पर लिखी है, देख सकते हैं आप। जब सेम डायरेक्शन में है तो ऐड कर दो, जब अपोजिट डायरेक्शन में है तो सब्ट्रैक्ट कर दो, ठीक है। और जब इक्वल है साइज में बट अपोजिट है तो क्या हो जाएगा, नेट फोर्स, नेट फोर्स हो जाएगा जीरो, और रिजल्ट क्या होगा, रिजल्ट होगा नो मोशन, कोई सा भी मोशन नहीं होगा। ये देखिए यहाँ पर क्या कर रहे हैं, दो लोग हैं, एक बेचारे छोटे से बच्चे को पकड़ के और खींच रहे हैं, उसका हाथ क्या कर रहे हैं, खींच रहे हैं। कभी ये ज्यादा फोर्स लगा रहा है तो बच्चा इस साइड आ जा रहा है, कभी ये ज्यादा फोर्स लगा रहा है तो बच्चा उस साइड चला जा रहा है। तो जितना ज्यादा फोर्स लगा रहे हैं उस साइड मूवमेंट हो रहा है। समझ में आया आपको क्या होता है एक्सप्लोरिंग ऑफ फोर्सेस?
चलिए बच्चों आगे चलते हैं हम। नेक्स्ट टॉपिक क्या है? नेक्स्ट टॉपिक है सर, जब से हम बात कर रहे हैं force ये force वो, force के इफेक्ट क्या, force एक्सप्लोरिंग forces क्या है, ये सब कर लिया, पर force फाइंड कैसे करेंगे सर? ये भी तो क्वेश्चन है ना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Force फाइंड कैसे करेंगे? तो बच्चों अगर हमें force फाइंड करना है तो हमें दो क्वांटिटीज की रिक्वायरमेंट होती है, हमें दो क्वांटिटीज की रिक्वायरमेंट होती है। क्या होती है वो क्वांटिटीज? तो एक तो होता है मास, यानी जिस ऑब्जेक्ट पर, जिस ऑब्जेक्ट पर हम force अप्लाई कर रहे हैं उस ऑब्जेक्ट का हमें मास पता होना चाहिए। और दूसरा, दूसरा क्या, तो जब किसी ऑब्जेक्ट पर हम क्या कर रहे हैं बच्चों, force अप्लाई कर रहे हैं, जब किसी ऑब्जेक्ट पर हम force अप्लाई कर रहे हैं तो force के एप्लीकेशन से उस ऑब्जेक्ट में, force के एप्लीकेशन से उस ऑब्जेक्ट में कितना एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हुआ, अगर वो हमें पता है तो हम उस एक्सेलरेशन का ऑब्जेक्ट के मास में मल्टीप्लाई करके force फाइंड कर सकते हैं, force फाइंड कर सकते हैं। टेंशन लेने की बात नहीं है, आ जाएंगी चीजें समझ में आपको, बस ध्यान से पढ़ते रहना है। ओके, तो हमें, हम ये देखिए यहां पर एक कोई ऑब्जेक्ट है जिसका मास है m, मैं इस पर एक force अप्लाई करता हूं F, और इस force के एप्लीकेशन से ये जो ऑब्जेक्ट है इसमें a acceleration produce हो रहा है, यानी ये बॉक्स मूव कर रहा है विथ एक्सेलरेशन a। तो मुझे फाइंड करना है कि जो मैंने force अप्लाई किया है उसका मैग्नीट्यूड कितना है। मैं क्या करूंगा, मास और एक्सेलरेशन का मल्टीप्लाई कर दूंगा। ठीक है सर, मल्टीप्लाई कर दिया, force आ गया। Force की यूनिट क्या होगी? Force की यूनिट क्या होगी? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत समझदार बच्चे हैं, यूनिट भी पूछ रहे हैं। तो force की यूनिट होती है बच्चों न्यूटन, और उसका सिंबल होता है एन। अगर हम बात करें न्यूटन को और क्या लिख सकते हैं, तो इस फॉर्मूले से देखिए बच्चों, मास की यूनिट क्या होती है? मास की यूनिट होती है केजी, और मीटर पर सेकंड की यूनिट होती है, सॉरी एक्सेलरेशन की यूनिट होती है metre, metre per second square, metre per second square, ये होती है एक्सेलरेशन की यूनिट। तो force की जो यूनिट है वन न्यूटन, वन न्यूटन किसके इक्वल हो जाएगा? One newton is equals to one K G, one K G metre per second square. One newton is equals to one K G metre per second square. तो ये हो जाएगी force की यूनिट न्यूटन। आया बच्चों समझ में? आया समझ में force कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? ये दो क्वांटिटी पता हो तो हम force को इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, नेक्स्ट टॉपिक पर, और ये रहा हमारा next topic, effect of forces. हमने forces की बात कर ली, forces कब लगते हैं? इंटरेक्शन की वजह से लगते हैं। ठीक है, एक्सप्लोरिंग forces की बात कर ली। अब हम बात करते हैं इफेक्ट ऑफ forces, यानी जब कोई force किसी ऑब्जेक्ट पर अप्लाई होगा तो उस ऑब्जेक्ट में क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं, उस ऑब्जेक्ट में क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं। तो बच्चों क्या कर सकता है force?
जैसे सबसे पहला एग्जांपल, सबसे पहला एग्जांपल क्या था हमारा? फुटबॉल वाला। हमने फुटबॉल को किक मारी थी, फुटबॉल को किक मारी थी तो क्या हुआ था? फुटबॉल मूव करने लगी थी, फुटबॉल अपनी पोजीशन से मूव करने लगी थी। यानी बच्चों जब हम किसी ऑब्जेक्ट पर, जब हम किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स अप्लाई करते हैं तो वो फोर्स ऑब्जेक्ट के स्टेट को, ऑब्जेक्ट के स्टेट को क्या कर देता है? ऑब्जेक्ट के स्टेट को चेंज कर देता है। ठीक है, कौन सा स्टेट? रेस्ट और मोशन। यानी अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो वो मोशन में आ जाएगा और अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो रेस्ट में आ जाएगा। एग्जाम्पल आपके पास ऑलरेडी है, और एग्जाम्पल दे देता हूं। ये देखिए यहां पर क्या हो रहा है, एक बच्चा है जो कि एक टायर को रोटेट कर रहा है। आ, अब भी तो शायद मुझे नहीं लगता आप लोगों में से किसी ने किया है, पर अगर किसी ने किया होगा, ये ऐसा किया होगा तो उसको पता होगा। करते क्या है बच्चों, एक टायर है, साइकिल का टायर ले रखा है, एक डंडी ले लेते हैं हम, एक डंडी रहती है, एक साइकिल का टायर। उस साइकिल के टायर को हम क्या करते हैं, एक बार डंडी से ऐसा मार देते हैं। ऐसा मारते हैं तो क्या होता है, हमने उसको अपनी बॉडी से दूर किया, यानी पुश अप्लाई किया। पुश अप्लाई किया तो वो टायर क्या करेगा, फोर्स के एप्लीकेशन से मूव करने लगेगा, रोटेट करेगा। फिर वो जैसा ही स्लो होने वाला होगा, फिर से एक बार डंडी से हमने उसको मार दिया, फिर ऐसे ऐसे हम उसको दौड़ाते लेके जाते हैं। यानी हम उस टायर को क्या कर रहे हैं बच्चों, रोटेट करते हुए लेके जा रहे हैं। कैसे? फोर्स अप्लाई करके। यानी फोर्स के एप्लीकेशन से वो जो टायर पहले रेस्ट में था वो अब मोशन में आ गया है, हमने उस टायर को मोशन में ले आए। दूसरा, यहां पर एक बॉक्स दिख रहा है आपको, ये बॉक्स दिख रहा है, क्या करना है, ये बॉक्स रेस्ट पर है, मुझे इस बॉक्स को उठा के दूसरी जगह रखना है। तो मैंने क्या किया, इस बॉक्स को एक रस्सी से बांधा, इस बॉक्स को एक रस्सी से बांधा और अब मैं इसको खींच रहा हूं, इसको मैं बहुत ताकत लगा के खींच रहा हूं। तो क्या होगा बच्चों, जब मैं फोर्स अप्लाई कर रहा हूं तो ये बॉक्स जो है वो अपनी पोजीशन से चेंज होगा, यानी वो डिस्प्लेस हो रहा है, उसका जो स्टेट है, कौन सा स्टेट, स्टेट ऑफ रेस्ट, वो चेंज हो रहा है। किसकी वजह से? Application of force, application of force से चेंज हो रहा है। ठीक है सर, आपने बता दिया रेस्ट से मोशन में तो ला दिया, अब मोशन से रेस्ट में बता दो, मोशन से रेस्ट में भी बता दूं तो आपने देखा होगा साइकिल चलाते हैं आप, साइकिल चलाते हैं, साइकिल चलाते हैं तो जब हमें रुकना होता है तो क्या करते हैं, कोई बताएगा मुझे? जब हमें रुकना होता है तो हम ब्रेक्स अप्लाई करते हैं, और ब्रेक्स क्या करते हैं बच्चों, हमारे मोशन को, हमारे मोशन को क्या करते हैं, slowly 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 decrease करते हैं और फाइनली हम रेस्ट में आ जाते हैं। यानी हमने जब ब्रेक्स अप्लाई किए तो जो ब्रेक्स होते हैं वो हमारे टायर को क्या करते हैं, कंप्रेस करने लगते हैं, जिसकी वजह से जो मोशन है उसमें क्या होता है, डिक्रीमेंट, स्पीड क्या होती है, डिक्रीज होती है और फाइनली हम रेस्ट में आ जाते हैं। यानी ब्रेकिंग अप्लाई करते हैं जब हम, जब हम ब्रेक्स अप्लाई करते हैं बच्चों तो वो क्या होता है, मोशन से ऑब्जेक्ट को रेस्ट में लाने के लिए हम ब्रेक्स अप्लाई करते हैं। तो समझ में आया, Force क्या कर सकता है? किसी भी ऑब्जेक्ट के स्टेट को चेंज कर सकता है। अब यहाँ पर एक चीज देखिए, ये देखिए यहाँ पर क्या है बच्चों, ये बॉक्स है, इसने बॉक्स को किक मारी, इसने बॉक्स को किक मारी तो क्या हुआ, जो बॉक्स है वो मूव कर रहा है, अपनी पोजीशन को चेंज कर रहा है। यानी हम फोर्स के इफेक्ट से किसी भी ऑब्जेक्ट की पोजीशन को चेंज कर सकते हैं। आप चाहें तो अभी आप जिस चेयर पे बैठे हैं, आप खड़े होइए, आप खड़े होइए, उस चेयर को पकड़िए और अपनी साइड उस चेयर को खींचिए, तो क्या होगा बच्चों, वो चेयर जो है वो मूव करेगी। यानी फोर्स के एप्लीकेशन से आप उस चेयर के स्टेट को चेंज कर सकते हैं। अब ये इफेक्ट हो गया फोर्स का, ठीक है, यानी हम किसी ऑब्जेक्ट के स्टेट को चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा, इसके अलावा और हम क्या कर सकते हैं फोर्स के एप्लीकेशन से, तो देखिए इसके अलावा हम फोर्स के एप्लीकेशन से किसी भी ऑब्जेक्ट के शेप एंड साइज को चेंज कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? बहुत सिंपल सा एग्जांपल लिया है यहाँ पर, बहुत सिंपल सा एग्जांपल। आपने मम्मी को देखा होगा कभी बच्चों किचन में क्या करती है मम्मी, जो आटा होता है उस आटे पे ऐसे, आटे को ऐसे ऐसे गूंथती हैं, यानी उस पे पंचिंग, पंचिंग कर रही है मम्मी। तो उससे क्या होता है, जो आटे का जो शेप होता है बच्चों वो चेंज होता है, आटे का शेप चेंज हो रहा है। कैसे? ऐसे पंचिंग करने से, यानी फोर्स अप्लाई करने से जो आटा है उसका शेप चेंज हो रहा है। इसके अलावा कभी आपने खेला होगा रबर, रबर को क्या कर रहे हैं हम, स्ट्रेच कर रहे हैं, रबर को स्ट्रेच कर रहे हैं, यानी हम क्या कर रहे हैं, रबर पर फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, जिसकी वजह से इस रबर पर फोर्स अप्लाई किया मैंने तो उसकी वजह से ये जो रबर है इसका शेप कैसा हो गया, चेंज हो गया। रबर पहले ऐसी छोटी सी थी, मैंने फोर्स लगाया और उस रबर को इलोंगेट कर दिया, यानी मैंने रबर की जो साइज है, जो शेप है, उसको मैंने चेंज कर दिया by the application of force. ठीक है, समझ में आया? एक और एग्जांपल से समझाता हूं मैं आपको, एक और एग्जांपल से समझाता हूं। ये देखिए बच्चों, क्या हो रहा है यहाँ पर, क्या हो रहा है यहाँ पर, एक मेटल है, एक मेटल है जिसको हीट किया गया है, एक मेटल है जिसको हीट किया गया है और फिर उस पर हैमरिंग की जा रही है, उस पर हैमरिंग की जा रही है। ऐसा क्यों किया जा रहा है? क्योंकि ये जो मेटल है इसको एक कोई शेप देना होगा, एक शेप देना होगा। तो पहले हमने उसको हीट किया, फिर उसको हैमरिंग करके हम उसको रिक्वायर्ड शेप में कन्वर्ट कर देंगे। अगर आप लोग पिक्चर देखते होंगे, आपने कोई वेब सीरीज देखी होगी, कोई मूवी देखी होगी जिसमें तलवार बनाई जाती है, जिसमें स्वॉर्ड मेकिंग होता है, उसमें भी यही करते हैं, उसको हीटअप करते हैं, फिर उसको लेके उस पर हैमरिंग करते हैं, जिससे कि उस मेटल का जो शेप है वो चेंज हो जाता है। क्यों चेंज हो रहा है? इफेक्ट ऑफ फोर्स, ध्यान में रखना है हमें, उस पर फोर्स अप्लाई हो रहा है तभी वो चेंज हो रहा है। यानी विदाउट एप्लीकेशन ऑफ फोर्स आप किसी ऑब्जेक्ट के state of rest, state of motion, shape and size को चेंज नहीं कर सकते हैं, आपको फोर्स अप्लाई करना ही पड़ेगा। ये देख लिया, यहां पर हैमरिंग की जा रही है। ठीक है बच्चों।
अब हम बात करते हैं types of forces. Types of forces, types of forces में हम बात करते हैं। हमने बात कर ली अभी इफेक्ट ऑफ फोर्सेस, अब बात करते हैं कितने टाइप के फोर्सेस होते हैं। तो जो सबसे पहल, सबसे पहला फोर्स जो होता है बच्चों, यानी जिस हमने फोर्स को क्या किया है, जिस कैटेगरी में डिवाइड किया है, उसमें जो फर्स्ट कैटेगरी आती है वो है कॉन्टेक्ट फोर्स। वो है कॉन्टेक्ट फोर्स। नाम से आपको समझ में आ रहा होगा, क्या समझ में आ रहा होगा सर? नाम से लिखा है कॉन्टेक्ट फोर्स, कॉन्टेक्ट फोर्स। अब कैसे समझेंगे, आपके कॉन्टेक्ट में कौन कौन है, आपके कॉन्टेक्ट में कौन कौन है, इसका मतलब आप किन से मिलते जुलते हैं, आपके करीबी कौन है, है ना। तो इसका मतलब भी वही हुआ कॉन्टेक्ट फोर्स, यानी जब दो ऑब्जेक्ट, एक ये रहा एक ये रहा, जब ये दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के फिजिकल कॉन्टेक्ट में होंगे और उस कंडीशन में जो फोर्स अप्लाई होगा उसे हम बोलेंगे कॉन्टेक्ट फोर्स, उसे हम बोलेंगे contact force. Forces experience by body when they are in physical contact, यानी जब दो बॉडीज एक दूसरे के फिजिकल कॉन्टेक्ट में हो तो उस कंडीशन में जो फोर्स फील होता है उसे हम बोलते हैं कॉन्टेक्ट फोर्स। आया समझ में? अब इस कॉन्टेक्ट फोर्स के क्या एग्जांपल हो सकते हैं, क्या एग्जांपल हो सकते हैं? तो अभी तक हम जो भी डिस्कस करते आ रहे थे, एक बॉक्स को बार बार हम डिस्प्लेस कर रहे थे, बार बार डिस्प्लेस कर रहे थे, कैसे कर रहे थे, एनर्जी कहां से आ रही थी? तो वो एनर्जी हमारी बॉडी में हमारे मसल्स से आ रही थी, यानी हम अपने मसल्स की एनर्जी का यूज करके बॉक्स को डिस्प्लेस कर रहे थे। तो बच्चों वो फोर्स, वो फोर्स जो हमारे मसल्स की वजह से क्या हो, लगता हो, उसे हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मस्कुलर फोर्स। उसे हम बोलते हैं muscular force. Force due to the action of muscles, force due to the action of muscles. अब देखा होगा आपने, कोई ज्यादा बॉडी बिल्डर है, यानी उसकी बॉडी ज्यादा है, तो वो क्या करता है, ज्यादा फोर्स अप्लाई कर सकता है, वो ज्यादा फोर्स अप्लाई कर सकता है। अगर कोई क्या है, थोड़ा पतला है, तो वो उसके पास क्या होगा, कम फोर्स अप्लाई कर सकता है वो, क्योंकि उसकी मसल्स में क्या है, कम एनर्जी है। तो हमारे मसल्स की वजह से जो फोर्स अप्लाई होता है बच्चे बच्चों, उसे हम बोलते हैं मस्कुलर फोर्स। कॉन्टेक्ट में हो रहा है ना, यानी जब हम किसी ऑब्जेक्ट को टच करते हैं तभी तो लगता है मस्कुलर फोर्स। आप लोग लड़ाई करते हैं, लड़ाई करते हैं, पंचिंग करते हैं, पंचिंग बैग को मार रहे हैं, तो क्या कर रहे हैं आप, उस पंचिंग बैग को बार बार टच कर रहे हैं, यानी टच कर रहे हैं, यानी आप दोनों के बीच में क्या हो रहा है, पंचिंग बैग और आपके ये जो मुट्ठी है इसके बीच में क्या हो रहा है, कनेक्शन हो रहा है, ये दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में आ रहे हैं और वो पंचिंग बैग क्या हो रहा है, डिस्प्लेस हो रहा है, यानी जो फोर्स लग रहा है वो कौन सा है, मस्कुलर फोर्स। दूसरा होता है बच्चों फ्रिक्शनल फोर्स। क्या होता है फ्रिक्शनल फोर्स? अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। क्यों जरूरत नहीं है? क्योंकि जो हमारा अगला लेक्चर होगा, हमारा अगला लेक्चर होगा बच्चों, वो पूरा फ्रिक्शन पर होगा, क्योंकि आपको पता है आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है फिजिक्स का वो फ्रिक्शन ही है, तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, हम बिल्कुल डिटेल में समझने वाले हैं उसको। अभी आप बस इतना सा ध्यान रखिए कि जो फ्रिक्शनल फोर्स होता है वो एक कॉन्टेक्ट फोर्स होता है। क्या होता है फ्रिक्शनल फोर्स, बता देता हूं मैं आपको।
जब कभी भी, जब कभी भी बच्चों कोई ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है, मोशन कर रहा है, तो उस मोशन को, उस मोशन को अगर कोई भी चीज, उस मोशन को कोई भी चीज अगर अपोज करे तो हम उसे क्या बोलेंगे, फ्रिक्शन फोर्स। कोई भी चीज इन द सेंस कि जब वो दोनों जो मोशन है, देखिए एक एग्जांपल से समझाता हूं। ये एक बॉक्स है, क्या है, ये एक सरफेस पर रखा हुआ है। ये बॉक्स जो है बच्चों वो एक सरफेस पर रखा हुआ है, ये रही सरफेस, ठीक है। इस सरफेस पर इस बॉक्स को हमने रखा है और हम क्या कर रहे हैं, इस बॉक्स को इस डायरेक्शन में हमें मोशन करवाना है, यानी हम इस बॉक्स को इस डायरेक्शन में मूव कराना चाहते हैं, ठीक है, कराना चाहते हैं। कैसे कराएंगे, फोर्स तो लगाना पड़ेगा ना, यानी हम इस बॉक्स पर फोर्स लगाएंगे और इस ऑब्जेक्ट को इस डायरेक्शन में मूव कराना चाहते हैं। अब क्या होगा बच्चों कि ये देखिए, ये जो सरफेस है, ये जो सरफेस है और ये जो बॉक्स है, इन ये दोनों क्या कर रही हैं, एक दूसरे के कांटेक्ट में आ रही हैं। तो जब ये दोनों सरफेस, इनकी लोअर सरफेस कांटेक्ट में आएगी तो क्या होगा बच्चों, इनके बीच में रिलेटिव मोशन होगा। तो ये जब रिलेटिव मोशन होगा तो जो सरफेस इन दोनों के कांटेक्ट में है वो नहीं चाहेगी कि ये बॉक्स क्या हो, अपनी पोजीशन को चेंज करे, यानी ये वो नहीं चाहेगी कि बॉक्स मूव करे, और उसको रोकने के लिए, उसको रोकने के लिए क्या होगा, अपोजिट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स लगेगा, अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स लगेगा, और उसी फोर्स को हम क्या बोलते हैं, उसी फोर्स को हम बोलते हैं फ्रिक्शनल फोर्स या फिर फ्रिक्शन फोर्स। यानी आपको सिंपल सा याद रखना है, फ्रिक्शन फोर्स क्या होता है, एक अपोजिंग फोर्स होता है जो कि ऑब्जेक्ट के मोशन का अपोज करता है, और ये हमेशा हमेशा मोशन की अपोजिट डायरेक्शन में लगता है, है ना बच्चों। फ्रिक्शनल फोर्स एक अपोजिंग फोर्स होता है जो कि हमेशा मोशन की अपोजिट डायरेक्शन में लगता है, और ये बॉडी की मोशन को क्या करता है, रेसिस्ट करता है, यानी ये नहीं चाहता कि ऑब्जेक्ट मूव करे, यानी वो जैसे भी मूव करना चाहती है उसको रेसिस्ट करेगा, रोकेगा। ठीक है बच्चों, समझ में आया? ये होता है फ्रिक्शनल फोर्स। अब कैसे हो रहा है, यहां पर देखिए, ये बॉक्स और ये सरफेस दोनों एक दूसरे के फिजिकल कांटेक्ट में है, यानी जब ये दोनों एक दूसरे के फिजिकल कांटेक्ट में होंगे तब इस बॉक्स के मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स लगेगा जिसे हम बोलेंगे फ्रिक्शनल फोर्स। आया समझ में? इसको एग्जाम्पल से समझा देता हूं मैं आपको। ठंडियों के दिनों में क्या करते हैं बच्चों हम, जब हमारे हाथ ठंडे हो जाते हैं, हमको ठंडी लगती है, तो हम क्या करते हैं, अपने दोनों हाथों को रब करते हैं, करते हैं रब, कर क्या रहे हैं, रब करते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि आपने देखा होगा जब हम अपने दोनों हाथों को रब करते हैं तो कुछ देर बाद हमारे हाथ क्या हो जाते हैं, गर्म हो जाते हैं। कैसे होते हैं गर्म? क्योंकि ये देखिए दो सरफेस हैं, एक बॉडी दूसरी बॉडी, ये दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में आए, अब ये एक दूसरे के कांटेक्ट में होके मोशन कर रहे हैं, तो ये वाला जो हाथ है ये क्या करेगा, अपोजिट डायरेक्शन फ्रिक्शन फोर्स लगाएगा और इसको रोकने की कोशिश करेगा। इसके वजह से जो फ्रिक्शन फोर्स लगेगा वो इसको रोकने की कोशिश करेगा, यानी ये दोनों दोनों हाथ एक दूसरे पे क्या कर रहे हैं, स्लाइड हो रहे हैं, तो इनके अपोजिट डायरेक्शन में एक फ्रिक्शन Force लगेगा जो नहीं चाहेगा कि ये दोनों एक दूसरे पर स्लाइड हों, और वो जो फ्रिक्शन Force लगेगा बच्चों, वही फ्रिक्शन Force, उसमें जो हीट लॉस, उसमें जो एनर्जी लॉस हुई है, वही एनर्जी कन्वर्ट हो जाएगी हीट में, जिसकी वजह से हमारी जो हथेलियाँ हैं वो गर्म हो जाएँगी। अभी आप करके देख सकते हैं, आप अपने दोनों हाथों को रब कीजिए, गर्म हो जाएँगे। क्यों? क्योंकि फ्रिक्शन में जो एनर्जी लॉस हुई है वही एनर्जी हीट में कन्वर्ट हो गई है। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा पहला types of forces, contact force. Contact force यानी जब दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के फिजिकल कॉन्टेक्ट में हो तब जो Force लगेगा उसे हम बोलेंगे कॉन्टेक्ट Force. एग्जांपल देखा हमने मस्कुलर Force और फ्रिक्शन Force, मस्कुलर Force और फ्रिक्शन Force. अब जब पहला कॉन्टेक्ट है तो जाहिर सी बात है दूसरा क्या होगा, नॉन कॉन्टेक्ट होगा, वरना लिखते ही क्यों। यानी पहला जो टाइप है Force का बच्चों वो है कॉन्टेक्ट Force, और जो दूसरा टाइप है वो कैसा है, वो है नॉन कॉन्टेक्ट Force. फिर से नाम से समझ में आ रहा है, नॉन कॉन्टेक्ट मतलब जब दो बॉडीज के बीच में फिजिकल कांटेक्ट ना हो, यानी वो एक दूसरे से कुछ ना कुछ दूरी पर रखी हो। एक बॉडी ये है, एक बॉडी ये है, ये एक दूसरे से क्या है, कुछ दूरी पर रखी है, इनमें फिजिकल कांटेक्ट नहीं हो रहा है बच्चों। यानी इस कंडीशन में जब वो एक दूसरे से कुछ दूरी पर रखी हो, उनके बीच में फिजिकल कांटेक्ट ना हो, फिर भी वो कुछ Force एक्सपीरियंस करें एक दूसरे के पास रखने पर, उस टाइप के Force को हम बोलते हैं non contact force. Non contact force क्या है definition? Force experience by bodies even if they are not in physical contact, even if they are not in physical contact, यानी जब वो फिजिकल कांटेक्ट में ना हो उसके बावजूद वो Force को फील करें तो उसे हम बोलते हैं नॉन कॉन्टेक्ट Force. एग्जाम्पल इनके, इसके क्या टाइप होते हैं, क्या टाइप होते हैं बच्चों? Magnetic force, electrostatic force, gravitational force. Example से समझाता हूं आपको, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। मैग्नेटिक Force, ये तो आपको पता होगा, आपने मैग्नेट से बहुत खेला होगा, मैंने भी खेला है। क्या करते हैं बच्चों, दो मैग्नेट लिए हमने, दो मैग्नेट लिए, जब हम उन दोनों मैग्नेट्स को पास लेके आते हैं तो मैग्नेट जब एक दूसरे से कुछ डिस्टेंस पर होते हैं तभी वो एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट कर लेते हैं, उसको तेजी से अट्रैक्ट कर लिया, अपनी ओर खींच लिया। या फिर आप एक मैग्नेट को क्या कीजिए, एक आयरन पीस के पास, जैसे कि ये एक आयरन पीस है और ये एक मेरा मैग्नेट है, मैग्नेट को जैसे ही मैं आयरन पीस से कुछ दूरी पर लेके जाता हूं, ये मैग्नेट क्या करता है, इस आयरन पीस को अट्रैक्ट कर लेता है, इस आयरन पीस को अट्रैक्ट कर लेता है। अब, अब इसके अलावा और भी देखा होगा बच्चों आपने, दो मैग्नेट हैं, अगर मैंने उन दोनों मैग्नेट के सेम पोल को एक साइड कर दिया, तो ये कौन सा है, नॉर्थ पोल, ये भी नॉर्थ पोल है। मान लेते हैं दो मैग्नेट लिए मैंने और दोनों मैग्नेट के सेम पोल को एक साइड कर दिया, जैसे ये एक बार मैग्नेट है साउथ नॉर्थ, एक और बार मैग्नेट है बच्चों नॉर्थ साउथ। अब जब ये दो मैग्नेट हैं, आपको ये भी पता होगा सेम पोल, सेम पोल क्या करते हैं बच्चों, एक दूसरे को रिपेल करते हैं, यानी खुद से दूर करते हैं। तो अब इस कंडीशन में जैसे जैसे मैं इस वाले मैग्नेट को, इस मैग्नेट को मूव करूंगा, अब देखिए यहां पर कोई फिजिकल कनेक्शन नहीं है, फिजिकल कांटेक्ट में नहीं है, फिर भी जैसे जैसे मैं इस मैग्नेट को आगे मूव करूंगा ये मैग्नेट भी अपने आप आगे मूव होता जाएगा। क्यों? क्योंकि ये मैग्नेट अभी इस पर एक फोर्स अप्लाई कर रहा है और जैसे जैसे ये मूव करेगा, यानी जो फोर्स अप्लाई कर रहा हूं मैं, जो फोर्स अप्लाई मैग्नेट कर रहा है, उसका जो इफेक्ट है वो भी आगे की ओर शिफ्ट होता जाएगा, जिसकी वजह से ये मैग्नेट भी मूव करेगा, ये मैग्नेट भी मूव करेगा। आया समझ में आपको? मैग्नेटिक फोर्स बिना फिजिकल कांटेक्ट में आए दो मैग्नेट्स या फिर एक मैग्नेट एक आयरन पीस एक दूसरे पर क्या करते हैं बच्चों? फोर्स लगाते हैं। उसको क्या बोलते हैं हम? मैग्नेटिक फोर्स। वो किसका टाइप है? नॉन कांटेक्ट फोर्स का टाइप है। दूसरा जो एग्जांपल है, दूसरा जो पहला तो हो गया हमारा मैग्नेटिक, दूसरा जो एग्जांपल है बच्चों वो क्या है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। ये भी बिना कांटेक्ट में आए लगता है। कैसे? पेन को लीजिए, पेन को लीजिए, अपने बालों में रब कीजिए। अपने बालों में रब करने के बाद एक छोटा सा पेपर का टुकड़ा लीजिए और उस पेपर के टुकड़े के ऐसे ऊपर इस पेन को रखिए। क्या होगा? वो जो पेपर का टुकड़ा है उस पेन से चिपक जाएगा। बहुत किया है आप लोगों ने, करके देखा होगा। तो आप लोग कभी सोचा है क्यों होता है? क्योंकि जैसे ही मैं इस पेन को रब करता हूं इस पर चार्ज जनरेट हो जाते हैं और पेपर के कांटेक्ट में लेके आता हूं तो वो पेपर क्या होता है, इससे चिपकने लगता है, क्योंकि उस पेपर पर फोर्स लगता है। कौन सा? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। दूसरा आपको करना है, एक ग्लास की रॉड लीजिए, उसको एक सिल्क के कपड़े में रब कर लीजिए अच्छे से, ऐसे रब करने के बाद फिर उसको एक पेपर के टुकड़े से चिपकाइए, वो चिपक जाएगा। क्यों चिपक रहा है बच्चों? क्योंकि वहां पर भी चार्ज जनरेट हो जा रहे हैं और चार्ज क्या करेंगे? एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। अब जो दूसरी बॉडी है वो जरूरी नहीं कि चार्ज हो, वो अनचार्ज भी हो सकती है। सिर्फ एक बॉडी चार्ज हो, दूसरी चार्ज और अनचार्ज कैसी भी हो सकती है। जो चार्ज बॉडी है वो उस पर फोर्स अप्लाई करेगी। ठीक है बच्चों। थर्ड आता है ग्रेविटेशनल फोर्स। ये भी विदाउट कांटेक्ट में लगता है, यानी बॉडीज कांटेक्ट में ना हो फिर भी लगता है। एग्जाम्पल ये देखिए, यहां पर मेरे पास पेन है, पेन है, मैं क्या कर रहा हूं, इस पेन को छोड़ रहा हूं, इस पेन को मैं छोड़ रहा हूं बच्चों, ठीक है, इस पेन को छोड़ रहा हूं। देखिए मैंने छोड़ दिया तो क्या हो गया, ये पेन गिर गया, ये पेन गिर गया। क्यों? क्या मैंने इस पेन को फेंका? नहीं फेंका। फिर क्यों गिरा? क्यों गिरा बच्चों? क्योंकि जैसे ही मैं इस पेन को छोड़ता हूं तो ये पेन नीचे गिरता है। इसका कारण है ग्रेविटेशनल फोर्स। और ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होता है बच्चों? इस अर्थ पर, इस अर्थ पर मौजूद हर एक ऑब्जेक्ट को अर्थ अपनी ओर खींचती है, यानी अर्थ चाहती है कि हर एक ऑब्जेक्ट कहाँ हो, मेरे कांटेक्ट में हो, यानी मेरे सरफेस पर हो, यानी अर्थ हर एक ऑब्जेक्ट पर एक force अप्लाई करती है, किस डायरेक्शन में? अर्थ के सेंटर की डायरेक्शन में, इसलिए हर ऑब्जेक्ट अर्थ के सरफेस पर आके गिर जाता है। आप क्रिकेट खेलते हैं, बॉल ऊपर जाती है फिर वापस नीचे आ जाती है, फुटबॉल का हम ऊपर किक करते हैं वो चीज नीचे आ जाती है, यानी हर एक चीज जो ऊपर जाती है वो नीचे क्यों आती है? वो आती है ग्रेविटेशनल Force की वजह से। वहां पर भी ऑब्जेक्ट जो ऊपर जा रहा है उसके और अर्थ के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, कोई कनेक्शन नहीं है, कोई फिजिकल कांटेक्ट नहीं है, फिर भी वो ऑब्जेक्ट नीचे की ओर गिरता है ड्यू टू ग्रेविटेशनल Force। तो ये भी क्या है, एक नॉन कॉन्टेक्ट Force का एग्जाम्पल है। अब एक और इंटरेस्टिंग चीज आपको बता दूं मैं बच्चों कि जो ग्रेविटेशनल Force होता है, जो ग्रेविटेशनल Force होता है वो ऑलवेज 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 क्या होता है बच्चों? अट्रैक्टिव, हमेशा अट्रैक्टिव नेचर का होता है। यानी जो ग्रेविटेशनल Force है हमेशा अट्रैक्टिव, यानी ये हमेशा चीजों को अपनी ओर खींचता ही है, कभी भी दूर नहीं भेजता है, यानी कभी भी रिपेल नहीं करता है। जबकि, जबकि मैग्नेटिक और इलेक्ट्रोस्टैटिक Force जो होते हैं बच्चों वो अट्रैक्टिव एंड रिपल्सिव दोनों होते हैं, यानी ये एक दूसरे को, एक दूसरे को अट्रैक्ट भी करते हैं और रिपेल भी करते हैं। पर ये जो है ये हमेशा अट्रैक्टिव नेचर का होता है ग्रेविटेशनल Force, जबकि मैग्नेटिक और इलेक्ट्रोस्टैटिक Force हमेशा अट्रैक्टिव एंड रिपल्सिव नेचर के होते हैं। ठीक है बच्चों, समझ में आया types of forces। Contact force जब फिजिकल कांटेक्ट हो, नॉन कॉन्टेक्ट Force जब फिजिकल कांटेक्ट में ना हो, फिर भी दो बॉडीज Force एक्सपीरियंस करें जब उनको हम पास में लेकर आए। Example magnetic, electrostatic and gravitational force। तो ये थे Types of forces। आगे चलते हैं हम, आगे क्या है तो बैलेंस्ड एंड अनबैलेंस्ड Force। क्या होता है बैलेंस Force? नाम से समझ में आ रहा है बच्चों, बैलेंस्ड, बैलेंस का मतलब कोई चीज बैलेंस है। बैलेंस का मतलब एग्जाम्पल से समझते हैं, ये एक बॉक्स है, इस बॉक्स पर इस डायरेक्शन में अगर हम बात कर लें कि 10 न्यूटन का Force लग रहा है और इस डायरेक्शन में भी, इस डायरेक्शन में भी 10 न्यूटन का Force लग रहा है, तो क्या होगा? दोनों डायरेक्शन में सेम अमाउंट ऑफ Force लग रहा है बट डायरेक्शन अपोजिट है। तो इस बॉक्स पर कितना Force लग रहा है? 0 न्यूटन का Force लग रहा है। इस बॉक्स पर जो नेट Force होगा बच्चों वो होगा 0, क्योंकि इतना Force और इतना Force यानी सेम Force अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, तो नेट Force 0 हो जाएगा, जिसकी वजह से ये बॉक्स का मूवमेंट नहीं होगा। और इसी कंडीशन को, इसी कंडीशन को जब ऑब्जेक्ट पर नेट Force लगता है उस कंडीशन को कहा जाता है बैलेंस्ड कंडीशन। बैलेंस्ड कंडीशन यानी इस ऑब्जेक्ट पर कोई भी Force नहीं लग रहा है, कोई भी मतलब नेट Force नहीं लग रहा है, Force लग रहे हैं बट बैलेंस्ड Force लग रहे हैं। ठीक है बच्चों, और जब किसी ऑब्जेक्ट पर बैलेंस फोर्स लगता है तो क्या होता है, बैलेंस फोर्स लगने से उस ऑब्जेक्ट पे कोई भी मूवमेंट नहीं होता है, उस ऑब्जेक्ट का कोई भी मूवमेंट नहीं होता है, नेट फोर्स जीरो। अब इस पर किसी भी पर्टिकुलर डायरेक्शन में एक फोर्स लग ही नहीं रहा है, नेट फोर्स जीरो हो गया है, तो ऑब्जेक्ट मूवमेंट नहीं करेगा। तो ये होता है बच्चों बैलेंस्ड फोर्स, बैलेंस्ड फोर्स। अब बात करते हैं हम अनबैलेंस्ड फोर्स की। नाम से समझ में आ रहा है अनबैलेंस यानी इस पर लगने वाला नेट फोर्स जीरो नहीं होगा। कैसे? इस डायरेक्शन में हम मान लेते हैं 15 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, 15 न्यूटन का फोर्स लग रहा है और इस डायरेक्शन में 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, तो क्या होगा? यहां पर 15, यहां पर 10 न्यूटन, यानी कोई यहां पर एक कोई इंसान है जो कि इस ऑब्जेक्ट को 15 न्यूटन के फोर्स से इस साइड खींच रहा है और कोई 10 न्यूटन के फोर्स से इस साइड खींच रहा है। तो क्या होगा बच्चों, जब हम इसका नेट फोर्स निकालेंगे, जब हम नेट फोर्स निकालेंगे तो वो आएगा 5 न्यूटन। और किस डायरेक्शन में? तो इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, यानी ऑब्जेक्ट जो है वो इस डायरेक्शन में मूव करने लगेगा with the force of 5 newton. कैसे? एग्जांपल से समझते हैं। Tug of war, tug of war का एग्जांपल लेते हैं बच्चों। एक टीम है जो कि एक रस्सी को इस डायरेक्शन में खींच रही है, दूसरी टीम रस्सी को इस डायरेक्शन में खींच रही है। अब क्या हो रहा है, जब दोनों टीम क्या है, इक्वली स्ट्रांग है, दोनों टीम इक्वली स्ट्रांग है, तो जितना फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा उतना ही फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा। तो उस कंडीशन में क्या होगा, कोई भी जीतेगा नहीं, मैच ड्रॉ हो जाएगा, क्योंकि सेम अमाउंट ऑफ फोर्स लग रहा है, बैलेंस्ड कंडीशन है, इतना फोर्स यहां पर फोर्स जितना लग रहा है यहां पर भी उतना, तो क्या हो गया, बैलेंस्ड कंडीशन हो गई, तो net force zero, match draw हो जाएगा। सेकंड कंडीशन में अगर जो इस साइड से टीम है वो ज्यादा फोर्स लगा रही है, यानी वो स्ट्रॉन्गर है, इस साइड वाली टीम स्ट्रॉन्गर है, वो ज्यादा ही फोर्स लगा रही है, जबकि इस साइड वाली टीम क्या है बच्चों, थोड़ी वीक है, वो कम फोर्स लगा रही है, तो क्या होगा, इस साइड वाली जो टीम है वो जीत जाएगी, क्योंकि इस साइड वाली टीम 15 न्यूटन का फोर्स लगा रही है, जबकि इस साइड वाली टीम सिर्फ 10 न्यूटन का फोर्स लगा रही है। तो जो रस्सी है वो किस डायरेक्शन में मूव करेगी, जिस डायरेक्शन में ज्यादा फोर्स लग रहा है, और वो जीत जाएगा। यानी नेट फोर्स इस कंडीशन में जीरो नहीं होगा। और इसी टाइप के फोर्स को जब कभी भी किसी ऑब्जेक्ट पर दो या दो से ज्यादा फोर्स लगे और नेट फोर्स जीरो ना हो, तो उस फोर्स को हम बोलते हैं अनबैलेंस्ड फोर्स। कंडीशन क्या याद रखनी है, अनबैलेंस्ड फोर्स के लिए कंडीशन याद रखनी है कि जो नेट फोर्स है वो नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए, net force not equal to zero होना चाहिए। तो ये था बच्चों बैलेंस्ड फोर्स और अनबैलेंस्ड फोर्स, ठीक है, समझ में आया।
नेक्स्ट आगे चलते हैं हम और बात करते हैं अब हम Pressure की। अब हम बात करते हैं Pressure की। क्या होता है Pressure? Pressure क्या होता है बच्चों? तो जनरली देखा होगा, जनरली जब हम बातें करते हैं तो नॉर्मली बोलते हैं यार बहुत Pressure है यार, बहुत सारा होमवर्क करना है, बोलते हैं हम। तो वो तो हो गया डेली लाइफ में टर्म कि बहुत Pressure है, क्या करना है, इतना सारा होमवर्क दे दिया गया है। पर जब हम बात करें टेक्निकल टर्म में, टेक्निकल टर्म में कि Pressure क्या होता है, Pressure क्या होता है, पहले आपको एक एग्जांपल दिखाता हूं मैं। देखिए बच्चों, मुझे क्या करना है, एक कील है, उस कील को एक वुडन ब्लॉक में क्या करना है, अंदर की ओर इंसर्ट करना है। तो मैं क्या करता हूं, आप सभी ने कील देखी होगी, आप सभी ने कील देखी होगी, कैसी होती है बच्चों कील? तो कील कुछ ऐसी होती है, एक साइड से क्या होता है, उसका एंड चौड़ा होता है और एक साइड से नुकीला होता है। कील कुछ ऐसी होती है बच्चों, ऐसी होती है कील। अब कील ऐसी होती है और क्या किया जाता है, ये वाला जो एंड है, ये वाले एंड को हम वुडन ब्लॉक में फिट करते हैं और इस वाले एंड पर हथौड़ी से हम उसको ठोकते हैं, तो वो कील क्या होती है, अंदर चली जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए जो पीछे वाला एंड है उस पर क्या कर रहे हैं हम, हथौड़ी से हैमरिंग कर रहे हैं, और जो नुकीला वाला एंड है वो इस लकड़ी में जा रहा है। तो अब देखिए बच्चों, हैमरिंग, हैमरिंग से याद आया, हैमरिंग क्या हो रहा है, हैमरिंग यानी हम यहाँ पर Force अप्लाई कर रहे हैं, Force अप्लाई कर रहे हैं, तो ये जो कील है वो इस वुडन ब्लॉक में अंदर जा रही है, इस ब्लॉक में अंदर जा रही है। तो Pressure का क्या मतलब है, यहाँ पर Pressure की बात क्यों हो रही है, एक और एग्जांपल पहले बता देता हूं मैं, फिर Pressure की बात करेंगे हम। यहाँ पर देखिए, कभी आपने देखा होगा, मम्मी को देखा होगा, जब वो सब्जी काटती हैं, सब्जी काटती हैं तो किससे काटते हैं हम, नाइफ से, चाकू से। और आपने चाकू देखा होगा तो चाकू में दो एंड होते हैं बच्चों, एक जो ऊपर वाला एंड है, ऊपर वाला जो एंड होता है वो क्या होता है, ऊपर वाला एंड क्या होता है, थिक होता है, और जो नीचे वाला एंड होता है वो कैसा होता है, थिन, यानी शार्प होता है, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा शार्प होता है, पतला होता है। एक एंड बहुत पतला होता है, वहीं जो ऊपर वाला एंड होता है वो थिक होता है। इस चाकू में देखिए नीचे वाला एंड बहुत शार्प है, जबकि ऊपर वाला क्या है, थिक है। तो चाकू को ऐसा क्यों डिजाइन किया जाता है नाइफ को कि एक एंड बहुत शार्प हो और दूसरा एंड क्या हो, थिक हो, तो क्यों किया जाता है? अब बात करें, अब इसी टमाटर को आप नाइफ को उल्टा करके काटेंगे तो क्या होगा, आपको ज्यादा Force अप्लाई करना पड़ेगा इसको काटने के लिए, और फिर भी जो हमारा टमाटर है वो शेप में नहीं कटेगा एग्जैक्ट जैसे कि अभी कट रहा है। तो बच्चों, जब हम किसी ऑब्जेक्ट पर Force अप्लाई कर रहे हैं और अगर हमें, अगर हमें उस अप्लाइड Force को, उस अप्लाइड Force को क्या करना है बच्चों, मैक्सिमाइज करना है, उस अप्लाइड Force को हमें मैक्सिमम करना है, तो हम क्या करेंगे, वो जो Force हम अप्लाई कर रहे हैं, अगर हम उस Force को एक छोटे से एरिया पे अप्लाई करें तो उस Force का जो इफेक्ट होगा वो ज्यादा होगा।
और जो फोर्स पर यूनिट एरिया होता है बच्चों, उसी को हम प्रेशर कहते हैं, उसी को हम प्रेशर कहते हैं। यानी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम फोर्स अप्लाई तो कर रहे हैं इस कील पर, पर किसमें, एक छोटे से एरिया में, ये छोटा सा एरिया जो कि है वुडन ब्लॉक में अंदर जाएगा और उस पर हम हथौड़ी से मारेंगे तो वो जो कील है वो बहुत जल्दी अंदर चली जाएगी। ठीक है, अब आपने कभी देखा होगा कोई कील है उसका नुकीला पार्ट टूट गया है, अब उस कील को हम लकड़ी में अंदर क्या कर रहे हैं, इंसर्ट करना है, तो हमें ज्यादा फोर्स की रिक्वायरमेंट होगी, बहुत ज्यादा हमें उस पर फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, तब जाके वो उस लकड़ी में इंसर्ट होगा, वो भी प्रॉपर वे में नहीं होगा। यानी जब किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स हम अप्लाई कर रहे हैं और उस फोर्स के इफेक्ट को इंक्रीज करना है, तो हम वो जो फोर्स अप्लाई हो रहा है जिस एरिया पर, उस एरिया को डिक्रीज कर देते हैं, तो फोर्स का जो इफेक्ट होता है बच्चों वो इंक्रीज हो जाता है। और फोर्स पर यूनिट एरिया को ही हम क्या बोलते हैं, प्रेशर बोलते हैं, प्रेशर बोलते हैं। प्रेशर क्या होता है? Force acting on a unit area of a surface is called pressure. तो प्रेशर को डिफाइन करना है आप कैसे कर देंगे कि force acting on a unit area of surface, unit area of a surface is called pressure. ये देखिए चाकू बहुत ही नुकीला है, बहुत नुकीला है, उस पर हम हल्का सा भी फोर्स अप्लाई कर रहे हैं तो वो कट कर दे रहा है, क्योंकि फोर्स के इफेक्ट को इंक्रीज कर दिया किसने, एरिया ने, और इसे हम बोल रहे हैं प्रेशर, इसे हम बोल रहे हैं प्रेशर। अगर हम मैं फॉर्मूला लिखूं, अगर मैं बच्चों फॉर्मूला लिखूं प्रेशर का, तो वो क्या हो जाएगा, प्रेशर का फॉर्मूला हो जाएगा pressure is equals to, is equals to force, force upon area, force upon area, pressure is equals to force upon area. ठीक है बच्चों, अब यहां सर, यहां से हम देख सकते हैं कि जो प्रेशर है और एरिया है वो एक दूसरे के क्या है, रेसिप्रोकल हैं, वो एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं। इसका मतलब जैसे जैसे मैं एरिया को इंक्रीज करता जाऊंगा वैसे वैसे प्रेशर डिक्रीज होगा, यानी फोर्स का जो इफेक्ट है वो डिक्रीज होगा। जितनी ज्यादा एरिया पर फोर्स लगेगा उसका इफेक्ट उतना कम होगा, और जैसे जैसे एरिया को मैं डिक्रीज करूंगा वैसे वैसे प्रेशर इंक्रीज होगा, यानी एरिया जितना कम होगा उतना फोर्स का इफेक्ट ज्यादा होगा, यानी प्रेशर भी ज्यादा होगा। ठीक है बच्चों, इसलिए जो जो नाइफ होते हैं वो शार्प होते हैं, जो कील होती है उसका जो फ्रंट एंड होता है वो क्या होता है, नुकीला होता है, पतला होता है, क्योंकि हम वहां पर एरिया को डिक्रीज करते हैं जिसकी वजह से प्रेशर इंक्रीज होता है और फोर्स का इफेक्ट बढ़ जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये था प्रेशर। अब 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 एक और एग्जांपल से मैं आपको समझा सकता हूं, एक और एग्जांपल से मैं आपको समझा देता हूं। देखिए क्या एग्जांपल होगा बच्चों, तो आपने देखा है कैमल, कैमल राइडिंग की है किसी ने? अगर किसी ने कैमल राइडिंग की होगी, कोई राजस्थान में गया होगा थार डेजर्ट में या फिर कहीं और, तो आपने सुना है, ये भी सुना होगा, जो कैमल होता है बच्चों उसे क्या बोलते हैं हम? उसे हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं रेगिस्तान का जहाज। क्यों बोला जाता है और कैमल ही क्यों सुटेबल होते हैं सैंड में चलने के लिए, रेत में चलने के लिए? तो इसलिए होते हैं बच्चों क्योंकि अगर हम रे, रेत में चलें, हम सैंड में चलें, तो आपने देखा होगा जब हम सैंड में चलते हैं तो हमारे जो पैर होते हैं वो क्या होते हैं, सैंड में फंस जाते हैं। क्यों फंस जाते हैं? क्योंकि हमारे जो पैर हैं वो छोटे-छोटे से हैं, हमारे पैर जो हैं वो छोटे-छोटे से हैं, एरिया कम है और हमारी बॉडी का वेट ज़्यादा, बॉडी का वेट ज़्यादा यानी फोर्स ज़्यादा अप्लाई कर रहे हैं हम सैंड पर और एरिया कम, एरिया कम पर फोर्स ज़्यादा। ठीक है बच्चों, प्रेशर क्या है? Force upon area. अब जब हम लोग सैंड पर खड़े होते हैं तो एरिया ज़्यादा हो जाता है और फोर्स भी क्या है बच्चों, फोर्स ज़्यादा है, पर एरिया ज़्यादा होने की वजह से प्रेशर कम हो गया और इस वजह से, इस वजह से क्या होता है, जो कैमल है वो सैंड में नहीं धंसता है। अगर हम अपनी बात करें तो एरिया कम, हमारे पैरों का एरिया छोटा है, एरिया छोटा होने की वजह से प्रेशर ज़्यादा अप्लाई करते हैं, यानी हम सैंड पर ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करते हैं, इस वजह से हमारे पैर सैंड में धंस जाते हैं। क्योंकि हमारा फोर्स, हमारी बॉडी का वेट, जो अर्थ हमारी बॉडी को अट्रैक्ट कर रही है वो क्या हो गया, ग्रेविटेशनल फोर्स, यानी हमारा वेट नीचे की ओर लग रहा है और हमारे पैर छोटे होने की वजह से जो एरिया है वो कम है, एरिया कम है तो प्रेशर ज़्यादा, यानी हम सैंड पर ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करेंगे, जिसकी वजह से हमारे पैर क्या होंगे, सैंड में अंदर की ओर धंस जाएंगे। वहीं हम बात करते हैं कैमल की, तो कैमल के कभी आपने पैर देखे होंगे बच्चों, जो उसका फुट होता है वो बहुत बड़ा होता है, काफ़ी चौड़ा होता है, तो उसका जो एरिया है पैरों का वो बड़ा होता है। तो एरिया ज़्यादा होने की वजह से वो अपने वेट के अकॉर्डिंग जो सैंड पर जो प्रेशर अप्लाई करता है बच्चों वो क्या होता है, कम प्रेशर अप्लाई करता है, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से वो सैंड पर इजीली चल लेता है, वो सैंड पर इजीली चल लेता है क्योंकि उसके पैरों का एरिया ज्यादा होता है। तो अब समझ में आया प्रेशर का कारण, प्रेशर का कारण समझ में आया। दूसरा एग्जाम्पल आपको मैं बता देता हूं, आपने ट्रक्स देखे होंगे बच्चों, आपने ट्रक देखे होंगे, कुछ ट्रक जो होते हैं जो कि बहुत बड़े-बड़े होते हैं, उसमें उनमें बहुत सारे टायर लगे होते हैं, बहुत सारे टायर लगे होते हैं और टायर काफ़ी चौड़े-चौड़े होते हैं। ऐसा क्यों होता है, टायर्स चौड़े क्यों लगाए जाते हैं और बहुत सारे टायर क्यों लगाए जाते हैं? क्योंकि अगर बहुत सारे टायर नहीं होंगे, बहुत कम टायर होंगे और पतले-पतले टायर होंगे बच्चों, तो उस ट्रक में जो गुड्स रखा है, जो सामान रखा है, उसका वेट ज़्यादा होने की वजह से, वेट ज़्यादा यानी फोर्स ज़्यादा होगा। ट्रक का जो अगर पहिए पतले पतले हैं यानी एरिया कम होगा, यानी वो ट्रक ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करेगा और रोड जो है वो खराब हो जाएंगे, रोड जो है टूट जाएंगे। तो इसीलिए एरिया को इंक्रीज करने के लिए और प्रेशर को डिक्रीज करने के लिए क्या होते हैं, नंबर्स ऑफ टायर, ज़्यादा टायर लगा दिए जाते हैं। और उन जो टायर्स होते हैं बच्चों वो कैसे होते हैं, मोटे होते हैं, यानी उनको एरिया इंक्रीज किया जाता है जिससे कि प्रेशर डिक्रीज हो और जो रोड है वो सेफ्टी बनी रहे, रोड टूटे ना और वो ट्रक इजीली मूव कर सकें। तो ठीक है बच्चों, समझ में आया प्रेशर का मतलब? प्रेशर क्या होता है, force acting on a unit surface area. ठीक है।
अब हम बात करते हैं जो Force है, क्या लिक्विड और गैसेस भी Pressure एग्जर्ट करते हैं? क्या लिक्विड एंड गैसेस भी Pressure एग्जर्ट करते हैं? हाँ बिल्कुल करते हैं, बिल्कुल करते हैं। अगर आप में से कोई स्विमिंग करता होगा तो उसको पता है जैसे ही वो वाटर के अंदर जाता है, जितना नीचे जाता जाता है उसके सर पर, उसकी बॉडी पर क्या होता है, Pressure अप्लाई होता है, यानी उसकी बॉडी क्या होती है, दबने लगती है जितना ज्यादा ज्यादा वो नीचे जाएगा। क्यों होता है बच्चों? क्योंकि जो वाटर है चारों ओर, जो चारों ओर वाटर है उसमें कुछ मास है, तो वो मास क्या होता है, हमारे सर पर रखता है। जैसे आप एक बैग लीजिए, बैग को अपने सर पर रख लीजिए, बैग को आप अपने सर पर रखेंगे तो जो बैग का वेट है वो कहाँ लगेगा, आपके सर पर नीचे की ओर लग रहा है, तो आपके सर पर क्या होगा, कुछ फील होगा, कुछ फील होगा, यानी वो क्या हो रहा है, बैग का वेट फील हो रहा है, यानी Pressure फील हो रहा है, और कुछ टाइम बाद आपका सर दुखने लगेगा। तो सेम जैसे ही हम क्या करते हैं, स्विमिंग करने के लिए पानी में उतरते हैं, तो हमारे सर के ऊपर जितना भी पानी होता है वो क्या करता है, हमारे ऊपर एक Pressure अप्लाई करता है, हमारे ऊपर एक Pressure अप्लाई करता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी में पेन होता है, हमारी बॉडी में पेन होने लगता है, क्योंकि हमारी बॉडी में Pressure अप्लाई हो रहा है। कौन कर रहा है अप्लाई? तो वो अप्लाई कर रहा है लिक्विड। यहां पर देखिए बच्चों, यहां पर क्या है, एक बॉटल है, इस बॉटल को क्या यहां रखा गया है, पानी के अंदर, पानी के अंदर रखा गया है। अब चारों साइड से, चारों तरफ से जो वाटर है वो क्या कर रहा है, इस बॉटल को आके कंप्रेस कर रहा है, इस बॉटल को आके कंप्रेस कर रहा है, और इतना ज्यादा Pressure एग्जर्ट कर दिया कि ये बॉटल ब्लास्ट हो गई, ये बॉटल फूट गई। यानी चारों साइड से जो पानी था, ऊपर से जो पानी था, वो आके इस बॉटल को दबा रहा है, दबा रहा है, जिसकी वजह से इस पर Pressure बहुत ज्यादा बढ़ गया और ये बॉटल फूट गई, ये बॉटल फूट गई। इसका एक और एग्जांपल हम देख सकते हैं। क्या एग्जांपल देख सकते हैं बच्चों? तो जो सबमरीन्स होती हैं, आपको पता है जो सबमरीन्स होती हैं उनकी एक लिमिटेशन होती है कि वो ओशन में इतनी गहराई तक ही जा सकती हैं, इससे ज्यादा गहराई तक नहीं जा सकती, क्योंकि अगर वो सबमरीन उससे ज्यादा गहराई तक गई अपनी लिमिटेशन से तो Pressure इंक्रीज हो जाएगा और वो सबमरीन फूट जाएगी, ब्लास्ट हो जाएगी, वो सबमरीन ब्लास्ट हो जाएगी। दूसरा क्या एग्जाम्पल है, ये देखिए क्या हो रहा है, पानी गिर रहा है। जनरली जब आप सुबह उठते हैं, आप गए, आपने नल चालू किया और पानी बहुत स्लो आ रहा है, तो क्या बोलते हैं हम, मम्मी लगता है टंकी में पानी खत्म हो गया है। कैसे पता चला? क्योंकि जो पानी है वो कम Pressure से आ रहा है, पानी कम Pressure से आ रहा है तो टंकी में पानी खत्म हो गया। तो हम जाके तुरंत मोटर चालू करते हैं और टंकी को फिल कर देते हैं। क्या होता है, टंकी को हमने फिल कर दिया, बहुत सारा पानी है, जब बहुत सारा पानी है तो उसका वेट ज्यादा होने की वजह से वो ज्यादा तेजी से, ज्यादा तेजी से यानी नीचे वाले पोर्शन पे ज्यादा Force अप्लाई करेगा, जिससे कि पानी तेजी से निकलेगा, इसमें पानी तेजी से निकलेगा। तो हम बोलेंगे अब तेज हाई Pressure से पानी आ रहा है, पर अभी क्या है, लो Pressure से आ रहा है। क्यों? क्योंकि अभी जो वाटर है, जो पानी है टंकी में, वो खत्म हो गया है। ठीक है बच्चों, तो समझ में आया आपको, लिक्विड भी Pressure एग्जर्ट करता है, लिक्विड भी Pressure, Pressure एग्जर्ट करता है। ये आपने एग्जांपल देख लिया, बॉटल फूट गई, सबमरीन की एक अपनी क्या होती है, लिमिट होती है, उससे ज्यादा नीचे नहीं जा सकती है। ये कम Pressure पर पानी आ रहा है, जैसे ही वाटर का अमाउंट बढ़ेगा, वाटर का लेवल बढ़ेगा, तो हाई अमाउंट पर पानी क्या होगा, हाई अमाउंट पर पानी इसमें से निकलने लगेगा। ठीक है बच्चों, बहुत बार आपने देखा होगा कि जब साइक्लोन्स आते हैं, साइक्लोन आते हैं और साइक्लोन के अलावा टॉर्नेडोज वगैरह आते हैं, तो उसमें कुछ घर के जो ऊपर के हिस्से होते हैं वो उड़ जाते हैं, वो उड़ जाते हैं। जो प्लेन, एरोप्लेन फ्लाई होता है वो क्यों होता है? प्रेशर डिफरेंस की वजह से होता है। डैम्स होते हैं, डैम टूट जाते हैं। क्यों डैम टूट जाते हैं? क्योंकि डैम में जो पानी स्टोर हुआ है वो इतना ज़्यादा हो गया है कि उस वाटर का जो प्रेशर लग रहा है उस डैम की दीवारों पर, वो प्रेशर अगर एक्सेस हो गया तो वो डैम टूट जाएंगे और पूरा पानी फ्लो हो जाएगा, है ना बच्चों। तो ये लिक्विड की वजह से प्रेशर था, लिक्विड भी प्रेशर एग्जर्ट करता है। अब हम बात करते हैं क्या गैसेस भी, क्या गैसेस भी प्रेशर एग्जर्ट करती हैं? बिल्कुल एग्जर्ट करती हैं। कैसे? तो ये देखिए, आपने एक बलून लिया, आपने बलून को फुला दिया, यानी आप जैसे जैसे फूंक रहे हैं वो बलून का जो साइज है वो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, एक्सपेंड हो रहा है, क्योंकि जैसे जैसे फूक रहे हैं हम, हम क्या कर रहे हैं, बलून में गैस फिल कर रहे हैं, और गैस फिल कर रहे हैं तो गैस क्या करेगी, उस बलून के एरिया को इंक्रीज करेगी, बलून का साइज इंक्रीज हो जाएगा। यानी अब उस बलून के अंदर बहुत सारी गैसेज हैं, उन गैसेज ने क्या किया है, उस बलून के जो सरफेस है उस सरफेस पर प्रेशर लगा रही हैं, जिसकी वजह से बलून का सरफेस एक्सपेंड हो गया है। और फिर हमने नीचे से बलून को बांध दिया। अब देखिए बच्चों, नीचे से बलून को बांध दिया तो जो अंदर गैसेज हैं, ये जो रेड रेड बॉल्स दिख रही हैं, ये क्या है, बलून के अंदर प्रेजेंट गैसेस। ये गैसेस क्या करती हैं, कंटिन्यूअसली जाके बलून की सरफेस पर टकराती हैं और प्रेशर अप्लाई करती हैं, जिसकी वजह से बलून का जो साइज होता है वो बढ़ता जाता है, बलून का साइज बढ़ता जाता है। दूसरा, यहां पर मैंने बलून फुलाया, अब मैं उसको फुलाते जा रहा हूं, फुलाते जा रहा हूं, यानी इस बलून में प्रेशर बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, मैं फिर भी हवा भर रहा हूं, तो क्या होगा, उस बलून की एक लिमिट है कि वो बलून इतना प्रेशर सह सकता है, इतना प्रेशर विथस्टैंड कर सकता है, पर जैसे ही प्रेशर इंक्रीज हुआ वो बलून क्या हो गया, फट गया, वो बलून ब्लास्ट हो गया, क्योंकि उसमें अंदर ज्यादा प्रेशर हो गया था। यानी अब बलून की जो सरफेस थी वो उस प्रेशर को सह नहीं पाई, जिसकी वजह से क्या हो गया, फट गया। यानी जो एयर है, जो गैस है, वो भी प्रेशर एग्जर्ट करती हैं। ये एक एग्जांपल से आपने समझ लिया। आगे चलते हैं, हम बात करते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है? तो बच्चों एटमॉस्फेयर क्या है, हम अर्थ पे हैं और अर्थ के अराउंड क्या है, एक एनवेलप है, एक लेयर है, किसका, गैसेस का, और उसी एनवेलप को, उसी लेयर को हम क्या बोलते हैं, उसी लेयर को हम बोलते हैं एटमॉस्फेयर। अब बच्चों एटमॉस्फेयर में क्या है, गैसेस हैं, और गैसेस कहाँ हैं, कई किलोमीटर तक, कई हजार किलोमीटर तक वो गैसेस क्या है हमारे एटमॉस्फेयर में हैं। तो उन गैसेस का कुछ मास होगा। अब वो गैसेस भी क्या करती हैं, हमारे ऊपर प्रेशर अप्लाई करती हैं, क्योंकि उन गैसेस का भी मास है और मास की वजह से वो गैसेस सिर्फ हमारे ऊपर नहीं, इस अर्थ पर प्रेजेंट हर एक चीज पर, इस अर्थ पर प्रेजेंट हर एक चीज पर वो गैसेस क्या करती हैं, प्रेशर अप्लाई करती हैं। ये देखिए बच्चों, ये ब्लू कलर क्या है, ये एटमॉस्फेयर है अर्थ का, ये अर्थ का एटमॉस्फेयर है, यानी इसमें गैसेस प्रेजेंट हैं कई हजार किलोमीटर की ऊंचाई तक अर्थ सरफेस से, और उन गैसेस का क्या होगा, मास होगा। तो वो गैसेस क्या करेंगी, वो गैसेस अर्थ पर प्रेजेंट हर एक चीज को कंप्रेस करेगी, यानी उस पर वो प्रेशर अप्लाई करेगी, और वही प्रेशर जो कि अर्थ के एटमॉस्फेयर, जो अर्थ का एटमॉस्फेयर अर्थ पर प्रेजेंट हर एक चीज पर जो प्रेशर अप्लाई करता है, उसी प्रेशर को हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहते हैं। यानी the pressure which is applied due to atmosphere is known as atmospheric pressure, atmospheric pressure. अब बच्चों हम अर्थ सरफेस से जितना कांटेक्ट में होंगे, जितना नीचे होंगे, यानी हम अर्थ सरफेस के जितना कांटेक्ट में होंगे, हमारे ऊपर उतना ही प्रेशर लगेगा। क्यों? क्यों? क्योंकि देखिए ये क्या हम मान लेते हैं, यहां से अर्थ का ये है अर्थ, और यहां से अर्थ का एटमॉस्फेयर स्टार्ट होता है, यहां तक जाता है, ठीक है, यहां तक जाता है, यहां से एटमॉस्फेयर स्टार्ट हो रहा है यहां तक। अब जब हम यहां पर होंगे, जब हम किसी पॉइंट यहां पर होंगे बच्चों, कहां पर, यहां पर, जब हम यहां पर हैं तो इतने ज्यादा, यानी इस कॉलम में जो भी एयर है उसका वेट हमारे ऊपर लगेगा, यानी प्रेशर ज्यादा। हम ऊपर गए तो अब सिर्फ इतना एयर का वेट हमारे ऊपर लगेगा, यानी प्रेशर डिक्रीज हो गया। जब हम यहां पर पहुंच गए तो अब सिर्फ इतनी एयर का वेट हमारे ऊपर लगेगा, यानी प्रेशर डिक्रीज हो गया। यानी जैसे जैसे अर्थ सरफेस से हम ऊपर जाते जाएंगे, हमारे ऊपर लगने वाला जो प्रेशर है वो क्या होगा, डिक्रीज होता जाएगा, क्योंकि जो अमाउंट ऑफ एयर है वो घटती जाएगी, वो घटती जाएगी। ठीक है बच्चों, समझ में आया? और यही कारण है, यही कारण है कि जो माउंटेनियर्स होते हैं, जो माउंटेनियर्स होते हैं जब ऊंचाई पर जाते हैं, जो पर्वतारोही होते हैं जब ऊंचाई पर जाते हैं, जब वो अर्थ सरफेस से एक सर्टेन हाइट पर चले जाते हैं, तो बहुत बार क्या होता है, उनकी नाक से और ईयर से, नोज और ईयर से ब्लीडिंग होने लगती है, नोज और ईयर से ब्लीडिंग होने लगती है। क्यों होती है ब्लीडिंग? क्योंकि जैसे जैसे अर्थ सरफेस से वो ऊपर जाते हैं वो प्रेशर कम होता है, प्रेशर कम हो गया। जब अर्थ सरफेस से पर थे तो उन पर एक प्रेशर अप्लाई हो रहा था, जिसकी वजह से जो ब्लड है वो हमारे नसों में, वीन्स में फ्लो हो रहा था, आर्टरीज में फ्लो हो रहा था इजीली। पर जैसे ही वो ऊपर गए, प्रेशर डिक्रीज हुआ, प्रेशर डिक्रीज हुआ तो प्रेशर डिक्रीज होने की वजह से हमारी बॉडी का जो फंक्शन है वो क्या हो गया, थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया। इस वजह से नाक और कान, नोज और ईयर में से ब्लीडिंग होने लगती है। यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर बहुत जरूरी है। अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर नहीं होगा तो हमारी बॉडी में ब्लड फ्लो नहीं होगा, बाहर आ जाएगा, बाहर आने लगेगा। जो भी अर्थ सरफेस पर आपको कंस्ट्रक्शन, बिल्डिंग्स, व्हीकल सब चीजें दिखते हैं वो प्रेशर की वजह से ही है। अगर प्रेशर को हटा दिया जाए तो सारी चीजें बिखर जाएंगी, सारी चीजें बिखर जाएंगी। तो बच्चों ये था एटमॉस्फेरिक प्रेशर। क्यों लगता है? एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट एयर की वजह से जो प्रेशर अप्लाई होता है उसे हम बोलते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर, और वो अर्थ पर प्रेजेंट हर एक ऑब्जेक्ट, हर एक चीज पर लगता है। और जो नॉर्मल प्रेशर लगता है हमारे ऊपर, हमारे ऊपर उसे हम बोलते हैं वन एटीएम, यानी one atmospheric pressure. One atmospheric pressure लगता है हमारे ऊपर, ये नॉर्मल कंडीशन होती है। पर जब हम अर्थ सरफेस से ऊपर जाएं तो ये कम होने लगता है, ये कम होने लगता है। ठीक है बच्चों, तो ये थे हमारे आज के टॉपिक्स, ये थे हमारे आज के टॉपिक्स। पूरा चैप्टर हमने एक सिंगल वीडियो में डिस्कस किया। आज हमने देखा फोर्स क्या होता है, फोर्स इंटरेक्शन की वजह से लगता है, फोर्स के इफेक्ट क्या होते हैं, हमने एक्सप्लोरिंग फोर्सेस पढ़ा, हमने प्रेशर पढ़ा, हमने सारी चीजें हर एक डिटेल को बहुत ही अच्छे से समझा। अब आप इन सारे कॉन्सेप्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चंस को करिएगा तो आप देखेंगे कि अब आपसे सारी चीजें बन रही हैं। अब बच्चों जाते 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 मैं आपको आज के लेक्चर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस दे के जा रहा हूं जिनका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। तो बच्चों पहला क्वेश्चन है, मैं थोड़ी सी हिंट दे देता हूं आपको, आप इन सारे क्वेश्चंस के आंसर मुझे कमेंट करके बताएंगे। तो ये रहा हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, इसमें क्या बोला गया है, to draw water from a well we have to dash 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 the rope. यानी जब कुएं से हम पानी निकालते हैं, जब हम कुएं से पानी निकालेंगे रस्सी की हेल्प से, तो हम क्या करेंगे रस्सी को, हम क्या करेंगे रस्सी को, है ना। मैंने हिंट दे दी है, मैंने अपने हैंड के मूवमेंट से आपको हिंट दे दी है। अब आपको समझ के आपको इसका आंसर देना है। क्या हम रोप को पुश करते हैं, कंप्रेस करते हैं, पुल करते हैं या नन ऑफ दीज। तो आपको बताना है कि जब कुएं से पानी निकाला जाता है तो रोप को क्या किया जाता है। ठीक है बच्चों, हिंट मिल गई है आपको, आंसर करना है कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें क्या बोला गया है, to stretch the bow the archer applies a force that causes a change in its bow. तीर धनुष क्या करते हैं, ये रहा तीर, मैंने इसको पकड़ा, मैं ये जो रबर है बच्चों, यहां पर जो रबर होती है उस रबर को इसमें तीर फंसा के मैं इसको क्या कर रहा हूं, पकड़ रहा हूं, ऐसे कर रहा हूं, ऐसे ही करते हैं, स्ट्रेच कर रहा हूं, मैं बो को स्ट्रेच कर रहा हूं। तो जब मैंने बो को स्ट्रेच किया फोर्स अप्लाई करके, तो उस बो में क्या चेंजेस आए, क्या उस बो का वेट चेंज हुआ, क्या उसका साइज चेंज हुआ, या शेप चेंज हुआ, या none of these, none of these. तो आप मुझे ये कमेंट करके बताएंगे, आप मुझे ये कमेंट करके बताएंगे कि बो को स्ट्रेच करने से, स्ट्रेच करने से उसमें क्या चेंजेस आए, क्या चेंजेस आए। आप ये जो आंसर है बी और सी, आप इसको इसमें कंफ्यूज ना हो तो मैं क्या करता हूं, एक कोई सा आंसर हटा देता हूं, एक कोई सा आंसर हटा देता हूं। जरूरी नहीं कि ये आंसर बी और सी ही हो, पर आपको कंफ्यूजन ना हो इस वजह से मैं एक आंसर हटा देता हूं और इसकी जगह मैं लिख देता हूं मास, इसकी जगह मैं लिख देता हूं मास।
ठीक है बच्चों, तो ये रहे आपके answer, weight, weight, shape, mass and none of these. तो आपको आंसर करके बताना है कि इन चारों में से वो कौन सा आंसर होगा, वो कौन सा आंसर होगा। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट चलते हैं। ये रहा आपका थर्ड क्वेश्चन, थर्ड और लास्ट क्वेश्चन। इसमें पूछा गया है the force applied by the archer to stretch the bow is an example of, यानी जब बो को क्या करते हैं स्ट्रेच करने के लिए जब हम फोर्स अप्लाई करते हैं बच्चों, बो को स्ट्रेच करने के लिए जब हम फोर्स अप्लाई करते हैं तो वो इनमें से किस फोर्स का एग्जाम्पल है। क्या हम बो को स्ट्रेच करने के लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का यूज करते हैं, ग्रेविटेशनल फोर्स का यूज करते हैं, मैग्नेटिक फोर्स का यूज करते हैं या फिर मस्कुलर फोर्स का यूज करते हैं। यानी बो को स्ट्रेच करने के लिए हम इनमें से, इन चारों में से कौन सा फोर्स अप्लाई करते हैं। तो बच्चों आपको मैंने हिंट दे दी है, आपने बहुत अच्छे से चीज़ों को पढ़ा है, अगर आपने ध्यान से चीज़ें सुनी होंगी तो आप इन तीनों क्वेश्चंस के बिल्कुल सही सही आंसर देंगे, बिल्कुल सही सही आंसर देंगे। तो ठीक है बच्चों, मैं वेट करूंगा आपके आंसर का कमेंट सेक्शन में, और आज के लेक्चर को हम अब यहीं एंड करते हैं। अब मिलेंगे बच्चों हम नेक्स्ट लेक्चर में फ्रिक्शन टॉपिक को लेकर, यानी हम फ्रिक्शन चैप्टर को ख़त्म करने वाले हैं अगले लेक्चर में। तब तक आप पढ़ते रहिए और मज़े करते रहिए, और इसके साथ साथ बच्चों आपको अपना ध्यान भी रखना है, तो घर पर रहिए और सुरक्षित रहिए। Thank you.